धरती पर कुछ ऐसी जगह भी होती है जहां कदम रखते ही आत्मा को शांति और परमात्मा का आशीर्वाद मिलता है। आज हम शुरू करते हैं अपनी पंच कैलाश यात्रा। पंच कैलाश यात्रा एक ऐसी यात्रा है जो हर शिव भक्त का सपना होती है। ये सिर्फ पर्वतों की यात्रा ही नहीं बल्कि एक आध्यात्मिक सफर है जहां श्रद्धालु महादेव के पांच पवित्र निवास स्थलों के दर्शन करते हैं। हर Kailash की अपनी खासियत, आस्था और रहस्य है। इस अद्भुत यात्रा की शुरुआत हम मणिमहेश Kailash से करेंगे, जो शिव भक्तों के लिए एक प्रमुख स्थल है, और अंत में हम कैलाश मानसरोवर की पवित्र भूमि तक पहुंचेंगे। ये यात्रा आत्मा को शांति, मन को स्थिरता और आस्था को मजबूती देती है। तो चलिए अब हम अपनी पंच कैलाश की इस पवित्र यात्रा का आरंभ करते हैं। मणिमहेश Kailash की यात्रा हिमाचल प्रदेश के भरमौर से शुरू होती है, जो चंबा जिले में स्थित एक प्रमुख धार्मिक स्थल है। ये यात्रा हर साल सावन में शुरू होती है और इसे मणिमहेश यात्रा मेला के नाम से भी जाना जाता है। हमने मणिमहेश kailash darshan इस वर्ष सत्ताईस अगस्त को पूर्ण किए। तो चलिए अब हम मणिमहेश यात्रा की शुरुआत पठानकोट से करते हैं।
दर्शन देहो शंकर महादेव दर्शन देहो शंकर महादेव दर्शन देहो।
पठानकोट से अपना सफ़र शुरू करके हिमाचल की खूबसूरत वादियां देखते हुए रात तक हम भरमौर आ पहुंचे। भरमौर से मणिमहेश तक की यात्रा कठिन लेकिन अद्भुत अनुभवों से भरी होती है।
चरण बिना महादेव तिहारी चरण बिना महादेव तिहारी।
मणिमहेश यात्रा शुरू करने से पहले भरमौर में माता भरमानी का दर्शन पूर्ण करना अनिवार्य होता है। भरमानी माता जी के दर्शनों के पश्चात आप चौरासी परिसर में भी दर्शन जरूर करें। भरमौर में दर्शनों के बाद आप प्रस्थान कीजिए जी हड़सर की तरफ, जहां से अपनी पैदल यात्रा का आप आरंभ करेंगे।
दर्शन देहो।
चौरासी मंदिर भरमौर का एक महत्वपूर्ण धार्मिक और सांस्कृतिक केंद्र है। भरमौर में चौरासी मंदिर माना जाता है कि भरमौर के राजा सहिल वर्मन ने मंदिर का निर्माण चौरासी सिद्धकों के नाम पर करवाया था। यह योगीजन कुरुक्षेत्र से आए थे और मणिमहेश झील व मणिमहेश Kailash पर्वत के दर्शन के लिए जा रहे थे। शिवनगरी भरमौर के चौरासी परिसर के मंदिर में साक्षात धर्मराज विराजमान है। मणिमहेश यात्रा में शामिल होने के लिए देश के कोने कोने से आने वाले श्रद्धालु इस पवित्र मंदिर में दर्शन करते हैं। कुछ लोग तो इस बात का भी दावा कर चुके हैं कि उन्होंने धर्मराज की कचहरी में होने वाले सवाल जवाब खुद सुने हैं।
वेरी गुड मॉर्निंग जी दोस्तों, सुप्रभात, हर हर महादेव। देख सकते हैं जी सुबह सुबह हमने यहाँ से शेयरिंग टैक्सी ले लिया भरमौर से हड़सर जाने के लिए। मौसम का आप अंदाज़ा देख सकते हैं जी, लगा सकते हैं कि बारिश सुबह से ही बहुत तेज़ लगी हुई है। और फिलहाल के लिए अब हम प्रस्थान करने वाले हैं जी हड़सर की तरफ, जो कि मणिमहेश यात्रा का बेस कैंप है। हर हर महादेव।
यात्रा का पहला चरण भरमौर से हड़सर गांव तक का है, जो सड़क मार्ग से तय किया जाता है।
डेढ़ घंटे की ड्राइव के बाद इस समय हम उस पॉइंट पे आप पहुंचे हैं जी जहां से होती है आपकी यात्रा की शुरुआत। देख सकते हैं जी हड़सर के मेन पॉइंट पे आप पहुंचे हैं, इस द्वार से आपकी यात्रा की होती है जी शुरुआत। और ये आप ताज़ा दृश्य देख सकते हैं जी मार्केट का। हर हर महादेव, भोले की फौज करेगी मौज। तो चलिए यहाँ पर भंडारा ग्रहण करते हैं, भोजन पानी ग्रहण करते हैं और फिर अपनी यात्रा में आगे प्रस्थान करते हैं। हर हर महादेव।
हड़सर गांव kailash yatra का शुरुआती बिंदु है, जहां से पैदल यात्रा की शुरुआत होती है। यहां भक्त शिव जी का आशीर्वाद लेकर अपनी यात्रा शुरू करते हैं।
शिव जी की कृपा से मौसम बहुत अच्छा है। सुबह से जितनी तेज़ बारिश हो रही थी, एक तो अनुमान मैंने यही लगाया था कि शायद आज का दिन भी भरमौर में निकलेगा अपना, लेकिन शंकर जी की कृपा हुई है, मौसम फिलहाल के लिए क्लियर है और बढ़ रहे हैं जी हम आगे की तरफ। पहला जो पड़ाव रहने वाला है हमारा यात्रा में वो रहेगा जी धनचो, जो कि बेस पॉइंट से छः किलोमीटर की दूरी पर है। तो चलिए जी शंकर जी का नाम लेके बढ़ते रहते हैं अपनी यात्रा में आगे।
हड़सर से धनचो तक का मार्ग चढ़ाई और घाटियों से भरा होता है। यहाँ के प्राकृतिक दृश्य और ठंडी हवाएं भक्तों को शिव की उपस्थिति का एहसास करवाती है। इस रास्ते पर जगह-जगह ठहराव होते हैं जहाँ भक्त विश्राम करते हैं।
देखो जी ऐसा है यात्रा मार्ग और इसी पे आप सबको चलना होता है और इसी पे चलते हैं जी घोड़े खच्चर। तो आप अनुमान लगा सकते हैं कि इस पैच पे आपको कैसी दिक्कत हो सकती है अगर आप अच्छे जूते नहीं डाल के आ रहे इस यात्रा पर। पैच अब थोड़ा सा डिफिकल्ट ज़रूर होने वाला है जी। यहाँ से हम नीचे उतर रहे हैं और आगे जाके वो पूरा माउंटेन चढ़ के ऊपर पहुँचेंगे जी। और ऑलमोस्ट अगर बात की जाए डेढ़ से दो किलोमीटर दूर रह गया होगा जी हमारा पहला पड़ाव जो कि है धनचो। तो जी फिलहाल के लिए हमने जो रास्ता पकड़ा है नॉर्मल यात्रा मार्ग से अलग है, यात्रा मार्ग ऊपर से जा रहा है और हम जा रहे हैं जी इस रास्ते से। ये रास्ता इसलिए पकड़ा है क्योंकि यहाँ पर घोड़े नहीं होते, बस यही मेन कारण है कि हम इस पगडंडी को पकड़कर बढ़ रहे हैं जी धनचो की तरफ। हर हर महादेव। चलते चलते तीन घंटे और दस मिनट हो चुके हैं और इस समय हम आ पहुंचे हैं जी धनचो में। देख सकते हैं धनचो में आपको बहुत सारे भंडारे देखने को मिलते हैं और यहाँ पर विश्राम गृह भी बने हुए हैं, तो आप यहाँ पर विश्राम भी कर सकते हैं और यहाँ पर वॉशरूम्स की उचित सुविधा आपको मिल जाती है। जय शंकर की। काफ़ी श्रद्धालु होते हैं जो कि धनचो में भी रुकना प्रेफर करते हैं। जैसे दोपहर में यात्रा शुरू करके शाम को यहाँ पहुँच गए, शाम का स्टे रात का स्टे यहाँ पे लिया और अगले दिन प्रस्थान कर देते हैं जी शिवकुंड की तरफ। जय शंकर की। धनचो में पंद्रह मिनट का ब्रेक लेके फिर से हम आगे प्रस्थान कर चुके हैं जी। आपको बताना चाहूँगा कि धनचो तक आपका छः किलोमीटर कवर हो जाता है जी यात्रा का और आगे बढ़ जाता है आपका कुल आठ किलोमीटर शिवकुंड तक।
धनचो पहुंचने के बाद यात्रा और कठिन हो जाती है क्योंकि आगे आगे चलते हुए आपको खड़ी पहाड़ियों का सामना करना पड़ता है।
तो जी धीमे धीमे बारिश आती जा रही है और आपको अब वो सामने बंदर घाटी वाला रास्ता दिखाई दे रहा होगा कि छोटा सा पैच है, नीचे बहुत ही गहरी खाई है, देख सकते हो। और ज़्यादातर ये वाला रास्ता प्रेफरेबल रहता है जी श्रद्धालुओं के द्वारा जो कि पैदल यात्रा करते हैं। जय शंकर की।
धनचों से गौरीकुंड का रास्ता सबसे चुनौतीपूर्ण माना जाता है, लेकिन गौरीकुंड का पवित्र पानी भक्तों के सारे थकान को मिटा देता है।
तो जी दोस्तों चलते चलते आ पहुंचे हम शिव की घराट में। माना जाता है कि यहाँ पर जो शिव जी की चक्की है उसके आज आज भी पिसने की जो टक टक की आवाज़ है वो आती है। तो वही श्रद्धालु कान लगाकर यहाँ पर सुन रहे हैं जी वो आवाज़ को। तो यहाँ पर भोले बाबा का आशीर्वाद प्राप्त करके प्रस्थान करते हैं जी आगे की तरफ। जय शंकर की। ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। जय शंकर की। देख सकते हो जी मौसम ने एक बार फिर से करवट ले ली है, घने बादल छा चुके हैं जी घाटी में। बहुत ही तेज़ बारिश आ गई थी तो हम एक दुकान में बैठ गए थे। वैसे तो रेनकोट्स कैरी किए हैं, लेकिन ऑलमोस्ट आधा घंटा बारिश हुई, आधा घंटा आराम भी हो गया हमारा। और अब वापस प्रस्थान कर रहे हैं जी सुंदरासी की तरफ। नॉर्मल रास्ते से आने का तो दिल ही नहीं कर रहा, शॉर्ट्स शॉर्टकट ही चल रहे हैं जी कितनी देर से। लेकिन आप सबको ये प्रेफरेबल नहीं है। आप अगर यात्रा पर आ रहे हैं नॉर्मल यात्रा मार्ग से चलिए और बढ़ते जाइए आगे की तरफ। जय शंकर की। अभी वहाँ पे पहुँचेंगे तो थोड़ा सा सुकून आएगा क्योंकि गौरीकुंड फिर पास में दिखाई देगा। हर हर महादेव। तो जी दोस्तों पाँच बज के पंद्रह मिनट, सामने का आप दृश्य देख सकते हैं जी। और कुल पाँच से सात मिनट में हम गौरीकुंड टच डाउन कर जाएंगे जी, पहला कदम रखते हुए जी गौरीकुंड में। देखो जी गौरीकुंड में एंट्री करते ही आपको यहाँ पर कुंड दिखाई देता है जिसमें लेडीज स्नान करती है जी। अगर मौसम क्लियर हो तो यहाँ से Kailash पर्वत के साक्षात दर्शन होते हैं, भोले बाबा बैठे होते हैं जी ऊपर Kailash पर्वत के। और हम और जो जेंट्स स्नान करते हैं जी वो करते हैं शिव कुंड में, जो कि गौरीकुंड से डेढ़ किलोमीटर ऊपर है। चलिए शंकर जी का नाम लेते हैं और साढ़े छः बजे तक ट्राई करते हैं कि ऊपर पहुंच जाएं। जय शंकर की, बम बम भोले, हर हर महादेव। बोलिए गोरा मैया की जय। जय माँ पार्वती, जय माता दी, जय माता दी। हे मेरी माई सच्चियां जोता वाली माता जी थोड़ी सदा ही जय।
तो जी दोस्तों दर्शन कीजिए गौरा मैया के। जहाँ पर शिव होते हैं वहाँ पर शक्ति की मौजूदगी भी जी ज़रूर होती है। तो बस इसी बात पे कमेंट सेक्शन में जय गौरा मैया ज़रूर लिखिएगा। हर हर महादेव, जय माता दी। गौरीकुंड से शिवकुंड की तरफ प्रस्थान कर रहे हैं और बाबा दर्शन देने चाह रहे हैं। <laughs> बहुत ही मतलब क्लाउड्स एकदम ना छटना शुरू हो गए हैं अब Kailash पर्वत से। बस यार अच्छे दर्शन मिल जाएं, यही आशा करेंगे। हर हर महादेव, बम भोले बम भोले बम भोले। सुबह आठ बजे यात्रा शुरू करके शाम के छः बज के तीस मिनट और हम आ पहुँचे हैं जी शिवकुंड पर। शंकर जी ने पूरा साथ बना के रखा, मौसम सही रहा सारी यात्रा के दौरान। सामने जी आप शिवकुंड के पहले दर्शन प्राप्त कर सकते हैं जी। बोलो श्री मणिमहेश Kailash की जय, जय भोले जय शंकर। देखो जी ये बैठे अपने आराध्य देव बाबा शिव, और इस साइड आप शिवकुंड के दर्शन प्राप्त कर सकते हैं जी। बोले शंकर भगवान की जय, जय शंकर की, हर हर महादेव। सुबह जी स्नान करेंगे कुंड में और देखेंगे जी मणि के दर्शन होते हैं Kailash पर्वत पे सुबह, तो आपको भी ज़रूर दर्शन करवाएंगे मणि के। और सामने है जी Kailash पर्वत, मणिमहेश Kailash, पंच कैलाशों में से एक। हर हर महादेव। तो जी दोस्तों रात हो गई है और आ चुके हैं जी भोजन पानी ग्रहण करने के लिए भंडारे में। बहुत से भंडारे लगे हुए हैं जी शिवकुंड के पास, आप किसी भी भंडारे में आकर भोजन पानी आराम से ग्रहण कर सकते हैं। जय शंकर की, हर हर महादेव। तो जी दोस्तों ऐसा है कि शाम को साढ़े छः बजे पहुंच के सीधा टेंट ले लिया था। आपको बता दूं कि शेयरिंग में टेंट तो ऐसे ही मिल रहा है यार ढाई तीन सौ रुपये का। तो अपने कुछ दो बंदे भाई बंधु मिल गए थे, तो हमने तीन बंदों ने पर्सनल टेंट ले लिया जो कि हमें नाइन हंड्रेड रुपीज़ का पड़ा। और खाना वाना खा लिया है, मतलब शाम से लेटा ही हुआ था यार टेंट में, सच में बताऊँ थकान क्योंकि बहुत ज़्यादा हुई पड़ी थी। फ़िलहाल के लिए सोने लगे हैं और ट्राई करेंगे कि सुबह यार मणि का दर्शन हो जाए बस। और अब आपको बोलते हैं हर हर महादेव। बारिश शाम से ही लगी हुई है जब से हम यहाँ पर पहुँचे शिवकुंड पर, और फिर यहाँ पर स्नान करके भोले बाबा का नाम लेकर प्रस्थान कर देंगे जी नीचे की तरफ। आशा करता हूँ कि अभी तक की जितनी भी आपको जानकारी दी है वो आपको समझ आई होगी और अच्छी लगी होगी। जय शंकर की, हर हर महादेव। अब आपसे सुबह मिलते हैं। वेरी गुड मॉर्निंग जी दोस्तों, सुप्रभात, हर हर महादेव। सुबह सुबह का आप ताज़ा दृश्य देख सकते हैं जी शिवकुंड से। एकदम घाटी में बादल छाए हुए हैं, Kailash पर्वत के दर्शन फिलहाल के लिए तो नहीं हो रहे हैं। और शिवकुंड में बहुत से श्रद्धालु स्नान करते हुए। जय शंकर की
जय भोले।
तो जी भाइयों और बहनों, स्नान कर लिया है और बस अपने ये बैग वैग रख के थोड़ा बहुत भगवान शंकर जी के सामने धूप बत्ती करते हैं और बाबा का आशीर्वाद प्राप्त करते हैं। Kailash पर्वत के दर्शन तो चलो कल जब पहुंचे थे तभी हो गए थे, बाकी फिलहाल के लिए तो आपको बता दें कि बाबा बादलों की ओट में बैठे हुए हैं। जय शंकर की, जय शंकर की।
ऐसा माना जाता है कि भगवान शिव ने देवी पार्वती, जिन्हें माता गिरजा के नाम से भी जाना जाता है, उनसे विवाह करने के पश्चात मणिमहेश का निर्माण किया था। इसके अतिरिक्त यह भी माना जाता है कि भगवान शिव ने यहाँ सात सौ वर्ष तक गहन तपस्या की और गद्दियों को एक चूल्ही और टोपी दी, जिसे वो आज भी अपने अन्य पारंपरिक वस्त्र चोला और डोरा के साथ पहनते हैं। गद्दियों ने खुद को शिव उपासक कहना शुरू कर दिया और इस पहाड़ी क्षेत्र का नाम शिव भूमि यानी शिव की भूमि रखा गया।
तो जी दोस्तों देख सकते हो शंकर जी ने दर्शन दे दिए हैं एक बार फिर से सभी श्रद्धालुओं को। मॉर्निंग से सबसे क्लियर व्यू अभी के लिए दिखा पा रहा हूँ आपको। समय की अगर बात करें सुबह के सवा दस होने वाले हैं। जय शंकर की। सभी श्रद्धालुओं में हर्ष उल्लास भरता हुआ शिवकुंड के पास जयकारों की गूंज हो गई है जी चारों तरफ। और आप सामने दर्शन कर पा रहे हैं जी परम पिता परमेश्वर जी के। हर हर महादेव।
झील के पानी में शिव का प्रतिबिंब देखा जा सकता है, जो इस यात्रा का मुख्य आकर्षण होता है। इस स्थान पर पहुंचकर हर भक्त शिव की उपस्थिति को महसूस करता है और ये यात्रा का सबसे पवित्र पल माना जाता है।
देखिए सामने शिवकुंड और एक अंतिम बार आप बाबा शिव के दर्शन प्राप्त कीजिए। आपको कुछ चीज़ें यहाँ से मैं समझाना चाहूँगा। ये जो आप सामने रास्ता देख रहे हो जी, ये कमल कुंड को जा रहा है। और अगर आप कभी Kailash पर्वत को चरण स्पर्श करना चाहें तो अगर आप परिक्रमा करते हुए आते हैं तो चरण स्पर्श ज़रूर कर सकते हैं, लेकिन आपको एक एक्स्ट्रा स्टेप लेना पड़ता है। सामने ये जो आपको लाइन दिख रही है जी, रेखा, इसे राम रेखा कहा जाता है। तो यहाँ तक आप, मतलब यहाँ तक तो नहीं, इससे थोड़ा नीचे चरण स्पर्श करके आ सकते हो, लेकिन रिस्क बहुत रहता है इस चीज़ का। और ये है जी घाटी का दृश्य, बहुत ही खूबसूरत। जय शंकर की। अब हर हर महादेव बोल के नीचे की ओर प्रस्थान करते हैं। जय शंकर की।
अब अगली मंजिल है हमारी किन्नौर कैलाश। किन्नौर कैलाश की यात्रा हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले के रिकांगपिओ से शुरू होती है। हमने किन्नौर कैलाश के दर्शन इस वर्ष पाँच अगस्त सावन के तीसरे सोमवार वाले दिन किए। तो चलिए अब समय है किन्नौर कैलाश जी के दर्शनों का।
ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मोक्षीयमामृतात्।
इस बार की हमारी यात्रा की शुरुआत होती है अंबाला शहर से।
इस समय हूँ मैं अंबाला में और हमारी यात्रा की शुरुआत हो रही है जी किन्नौर के लिए। फिलहाल के लिए आपको बता दूं रात के दो बज चुके हैं और सारे भाई बंधु इकट्ठे हो चुके हैं जी अंबाला में और अपनी यात्रा की शुरुआत करने वाले हैं। यहाँ से होते हुए हम शिमला, नारकंडा और रामपुर होते होते पहुँचेंगे जी किन्नौर और फिर अपनी यात्रा ही करेंगे जी शुरुआत। बस आशा करेंगे कि शंकर जी हमारी इस यात्रा में अपना साथ बनाए रखे और हमारी यात्रा मंगलमय हो। करंट स्टेटस ये है कि फ़िलहाल के लिए हमने ठियोग क्रॉस कर लिया है, शिमला और ठियोग क्रॉस करके फ़िलहाल के लिए हम रामपुर से पीछे ही हैं। लगभग डेढ़ दो घंटे में हम रामपुर पहुंच जाएंगे और घाटी का भाई साहब दृश्य देख सकते हो।
दिल्ली से चलकर आप चंडीगढ़, शिमला, नारकंडा और रामपुर के बेहद खूबसूरत दृश्य देखकर आप पहुंचते हैं जी किन्नौर में।
किन्नौर नगरी में हमारी एंट्री हो चुकी है और आपको बताना चाहूँगा किन्नौर कैलाश की यात्रा पर जाते हैं या फिर आप किन्नौर के रूट से निकल रहे होते हैं तो यहाँ पर तारांडा माता जी का बहुत ही प्रसिद्ध मंदिर है जहाँ पर दर्शन करना अनिवार्य होता है। तो यहाँ पर दर्शन करके ही आप आगे किन्नौर की तरफ प्रस्थान कीजिए। देख सकते हैं जी मंदिर तारांडा माता, जहाँ पर आप दर्शन कीजिए, माता रानी को बोलिए कि आपकी यात्रा मंगलमय हो और महामाई आप सभी का हाथ पकड़ के आप सबकी यात्रा सफल करवाए।
किन्नौर से आगे बढ़ते हुए आपको रिकोंगपियो से पहले शोंगटोंग ब्रिज पर उतरना पड़ता है, जहां से तीन किलोमीटर की दूरी पर है तांगलिंग विलेज, जहां से आपकी यात्रा की शुरुआत होती है और तांगलिंग विलेज को ही किन्नौर कैलाश यात्रा का बेस कैंप माना जाता है। शोंगटोंग ब्रिज से तांगलिंग तक जाने के लिए आप लोकल टैक्सी या फिर तीन किलोमीटर की हाइक करके तांगलिंग तक आ पहुंचते हैं।
आज की रात आराम करेंगे तांगलिंग में और कल प्रस्थान कर देंगे जी गणेश पार्क की तरफ।
Very good morning guys, Har Har Mahadev, सुप्रभात। अगला दिन हो गया जी शुरू and we all are set अपनी यात्रा शुरू करने के लिए। देख सकते हो जी सारे भाई बंधु रेडी है। नमः पार्वती पते हर हर महादेव। इस बार यात्रा के दो मार्ग शेष बताए जा रहे हैं। एक तो जो तंगलिंग से होकर ही निकलता है, जहाँ से आप सीधा गणेश पार्क की तरफ जा सकते हैं। दूसरा मार्ग है जी तलंगपी गांव से, वहाँ से भी आप अपनी यात्रा की शुरुआत कर सकते हैं और वहाँ से जो डिस्टेंस है वो भी आपका कम हो जाता है जी गणेश पार्क के लिए। समझ लो ऑलमोस्ट डेढ़ घंटे का जो आपका ट्रैक होगा वो कम हो जाएगा। तो फिलहाल के लिए हम भी बढ़ रहे हैं तलंगपी की तरफ और अपनी यात्रा की शुरुआत करेंगे जी तलंगपी गांव से। तलंगपी जाने का रास्ता आप फिलहाल के लिए ऑलमोस्ट जिस ब्रिज पे हम चल रहे हो इसकी आप चौड़ाई देख सकते हैं कि बस गाड़ी गाड़ी जा रही है और सतलज के ऊपर इस समय है हम। जय बोलेगी। देख सकते हो जी इस समय हम तलंगपी में आ पहुंचे। यहाँ पर आप देख सकते हो there are multiple car जो कि पार्क हुई पड़ी हैं, तो हमारी भी गाड़ी यहाँ पर लग रही है। आगे से रास्ता जाएगा जी पैदल। तो इन्फॉर्मेशन यही मिली है कि तांगलिंग से जो गणेश पार्क का रास्ता है वो तो है दस किलोमीटर, यहाँ से ऑलमोस्ट ऑलमोस्ट हमारा सात किलोमीटर आ जाएगा। तो लगभग मेरे हिसाब से एक डेढ़ एक डेढ़ घंटा हमारा बच चुका है। बाकी फिर भी अपनी स्पीड पे डिपेंड करेगा कि हम गणेश पार्क कब पहुंचेंगे। और अब जैसे ही सारे बंदे इकट्ठे होते हैं वैसे ही बाबा का नाम लेके प्रस्थान करेंगे जी अपनी यात्रा में आगे। हर हर महादेव। तो जी करते हैं अब अपनी यात्रा की शुरुआत। नमः पार्वती पते हर हर महादेव शंभो। देखो जी यात्रा की हो गई है शुरुआत। फिलहाल के लिए ग्रुप में कुछ मेंबर्स हैं जिन्होंने पोर्टर्स किए हैं। तो पोर्टर भैया ने बताया कि ये जो तलांगपी वाला रास्ता है तांगलिंग से हल्का सा नॉर्मल है। तांगलिंग से जो पहला तीन किलोमीटर का स्ट्रेच जाता है वो थोड़ी ज़्यादा डिफिकल्ट चढ़ाई है। तो जी ये सामने आप रिकोंग पियो और ऊपर कल्पा देख पा रहे होंगे और बढ़ते जा रहे हैं बाबा का नाम लेकर।
ये यात्रा कठिन मानी जाती है, लेकिन भक्तों की आस्था उन्हें इस कठिन मार्ग पर आगे बढ़ने की शक्ति देती है। किन्नौर कैलाश के दर्शन के लिए हर साल भक्त पर्वत पर चढ़ाई करते हैं।
यात्रा का पहला पड़ाव तांगलिंग गांव माना जाता है, जहां से पैदल यात्रा की शुरुआत होती है। तांगलिंग गांव जहां से यात्रा के लिए ज़रूरी रजिस्ट्रेशन करवाया जा सकता है और इसी पड़ाव से पैदल यात्रा की शुरुआत होती है। तांगलिंग गांव किन्नौर कैलाश यात्रा के लिए एक महत्वपूर्ण स्थल है, क्योंकि यहाँ भक्त शिवलिंग की दिशा में प्रणाम करके अपनी यात्रा की ओर आगे बढ़ते हैं।
आज के दिन हम गणेश पार्क तक पहुंचेंगे। कल हम गणेश पार्क से दर्शन करते हुए वापस गणेश पार्क में आके रुकेंगे और परसों वापस आ जाएंगे जी तालंगपी से होते होते तांगलिंग विलेज तक। जय शंकर की।
ये यात्रा पहाड़ी रास्तों से गुजरती है। इस मार्ग पर जंगल और नदियों का अद्भुत दृश्य देखने को मिलता है, जिससे भक्तों का मन शिव की भक्ति में डूब जाता है।
तो इस रास्ते से मैं जो किया तलंगपी वाला, ये रास्ता है जी तांगलिंग वाला। वो नीचे से आपको श्रद्धालु आते दिख रहे हैं, ये तांगलिंग वाला रास्ता है। यहाँ पे रास्ता हो गया जी मैच, और यहाँ से अब अकेला एक रास्ता जाएगा जी ऊपर गणेश पार्क की तरफ। तो ये चीज़ आप ध्यान में रखिए कि अगर आप हल्का सा शॉर्टकट लेना चाहते हैं तो आप तांगलिंग की जगह तलंगपी से आ सकते हैं और उतर भी तलंगपी से सकते हैं, उधर अपनी गाड़ियाँ लगाकर। बाकी शंकर जी की जय। अब बढ़ते हैं आगे की तरफ। जो रास्ता होने वाला है वो नॉर्मल रहने वाला है जी ऊपर गणेश पार्क तक। तो इसी बात पे बोलो शंकर भगवान की जय। भाइयों पानी सफिशिएंट कैरी कीजिए अपने साथ यात्रा पे। एक बोतल ख़त्म हो चुकी है, यह दूसरी बोतल। अभी ऊपर दो तीन टेंट लगे हैं जहाँ पे जाके हमें पानी वानी मिलेगा। एकदम खड़ा पहाड़ पार करना है जी। देखो ये पहाड़ पार करके हमने आगे जाना है। और जैसे जैसे ऊपर पहुंच रहे हैं मौसम भी ठंडा होता जा रहा है। जो हवाएं चल रही है वो एकदम ऐसा फील हो रहा है कि बहुत ठंडी हवाएं चल रही हैं जी फिलहाल के लिए। तो आप देख सकते होगे कि नीचे आपको बहुत ही संख्या दिखाई दे रही होगी फिलहाल के लिए यात्री की। तो आपको बताना चाहूँगा जो यात्रा का पहला वाटर सोर्स है, पानी का स्रोत जो आपको पहला मिलने वाला है वो यहाँ पे मिलने वाला है। लगभग समझ लीजिए अगर तलंगपी से ढाई से तीन घंटे हो गया हमें चलते चलते, और पहला पानी का सोर्स हमें यहाँ पर मिला। एक पाइप लगी हुई है जिसमें से नॉर्मल पहाड़ों से पानी आ रहा है और वही हमने बॉटल्स में रिफिल कर लिया। देख सकते हो जी ये भी बोतल हमने भरी है। और अब बढ़ेंगे बाबा का नाम लेके आगे की तरफ। बोलो शंकर भगवान की जय।
गणेश पार्क पहुंचने से एक डेढ़ घंटा पहले आपको टेंट्स मिलने वाले हैं। हमने भी बस जस्ट इसी के नीचे टेंट था, वहाँ पे भोजन ग्रहण किया और बढ़ रहे हैं जी आगे की तरफ। जितना नज़दीक जा रहे हैं जी गणेश पार्क के, ऐसा फील हो रहा है कि गणेश पार्क उतना ही दूर जाते जा रहा है। दूर से देखने पे भी अभी भी अभी भी ऐसा महसूस हो रहा है कि बहुत समय लग जाएगा यार। हालांकि है वो टॉप पे ही है, वो सामने टॉप पे, लेकिन तो जी दोस्तों चार बज के चालीस मिनट और फाइनली गणेश पार्क के टॉप में आप पहुँचे हैं। देख सकते हो जी दृश्य घाटी का। बारिश अभी भी हल्की हल्की लगी हुई है और ये आप ताज़ा दृश्य देख पा रहे हो गणेश पार्क से। किन्नौर कैलाश यात्रा संचालन कमेटी पोवारी तांगलिंग आपकी यात्रा मंगलमय हो और श्रद्धालुओं को मेलिंग खाटा पहुंचने पर हार्दिक अभिनंदन करती है। मतलब गणेश पार्क पहुंचने पर हार्दिक अभिनंदन करती है। फिलहाल के लिए हम जा रहे हैं जी अपने टेंट में, जहां पर हमने अपनी आज की बुकिंग की हुई है। एडवांस में भी बुकिंग करवा के आए थे जी हर बंदे की। और बारिश फिलहाल के लिए तेज़ हो चुकी है, छाते खुल चुके हैं, रेनकोट डल चुके हैं और यात्री चल रहे हैं जी बाबा भोलेनाथ का नाम लेकर। जय शंकर की। जो एंट्री होनी है हमारी वो हमें आज अभी करवानी पड़ेगी, नहीं तो मॉर्निंग में टेंट हमारा थोड़ा सा ऊपर है तो वापस यहाँ पे आना पड़ेगा। फिलहाल के लिए यहीं पर अपनी एंट्री करवाते हैं और फिर टेंट की तरफ प्रस्थान करते हैं। तो जी दोस्तों ये सारी ट्राइबल टेंट सिटी, हमारा भी टेंट इसी में आपको बताना चाहूँगा। ये वाला हमारा टेंट है चार पर्सन वाला। और यहाँ से यार वैली व्यू देखो, ओ एम जी, मतलब बहुत ही खूबसूरत है ये वैली व्यू। सच में बताऊँ तो चाय पानी ग्रहण करके बैठ चुके हैं और कल जो हमने यात्रा आगे करने जाना है, हमने जाना है जी उस पहाड़ी की तरफ। अभी तो आपको कुछ दिखाई नहीं दे रहा, अगर यहाँ पर कोहरा नहीं होता है, ये बादल नहीं होता है, तो यहीं से बाबा किन्नौर कैलाश जी के दर्शन आप कर सकते हैं। जय शंकर की। रात के दस बज के बारह मिनट हो चुके हैं, खाना वाना हम खा पी कर बैठ चुके हैं और अभी के लिए जो स्टेटस है वो बताऊँ आपको, साढ़े बारह बजे निकलने का प्लान कर रहे हैं। फिलहाल के लिए आप मेरे अगर बैक साइड पहाड़ पर देख रहे होगे, आपको कुछ लाइटिंग दिखाई दे रही होगी, वो है जी यात्रा मार्ग ऊपर जाने का। अभी के लिए आपको बोलता हूँ शुभ रात्रि और अब आपसे मिलता हूँ यहाँ से निकलने के टाइम। जय शंकर की।
सुबह के एक बज के चालीस मिनट, सारे भाई बंधु हो चुके हैं तैयार, लेके जय शंकर का नाम, बोलो हर हर महादेव। बढ़ते हैं हम बाबा के दर्शन करने के लिए। जय शंकर की। घने अंधेरे में फिलहाल के लिए हम प्रस्थान कर रहे हैं जी गणेश पार्क से किन्नौर कैलाश की तरफ। लोग तो सुबह साढ़े बारह ही जाना शुरू कर चुके थे और जिन्होंने कल अपनी एंट्री नहीं करवाई थी उनकी फिलहाल के लिए एंट्री हो रही है। हाँ, यहाँ से होते हुए हम आपको सामने पहाड़ तो दिखाई नहीं दे रहा होगा, लेकिन हमने एकदम सामने जाना है। गणेश पार्क से लेकर गणेश गुफा तक आपको प्रशासन के द्वारा प्रॉपर लाइटिंग्स का इंतजाम मिलने वाला है जी यात्रा मार्ग पर। हमने एक बज के चालीस मिनट पे वहाँ से चलना शुरू किया था, मतलब उसके भी थोड़ा सा पीछे से। फिलहाल के लिए देख सकते हो हम टॉप पे आप पहुँचे हैं और यहाँ से अभी के लिए ढलान जाएगी और फिर यहाँ से ढलान होके जाएंगे ऊपर की ओर और, और वो क्रॉस करते ही आ जाएगी जी गणेश गुफा। रास्ता देख सकते हो काफ़ी कठिन है और हेडलैम्प्स ज़रूर कैरी कीजिएगा जी ये रात वाले पैच के लिए स्पेशली। जय शंकर की। फिलहाल के लिए फ़ोन रखते हैं पॉकेट में और करते हैं रास्ता पार। शिव पे रखास क्योंकि तू है शिव का दास और शिव है तेरे पास। जय शंकर की। बादलों का कोहरा तो छटने का नाम नहीं ले रहा, लेकिन बाबा का नाम लेते बढ़ते जा रहे हैं। और ये जो प्रशासन द्वारा लाइट्स लगाई गई हैं, भाई साहब क्या बताऊं, बहुत ही अच्छा कार्य किया गया है। खाई देख सकते हो कितनी गहरी है भाई, इधर बंद करते हैं। ये है जी ढलान गणेश गुफा तक पहुंचने के लिए। वो सामने लाइट्स चल रही है, वहाँ पे बीच में है गणेश गुफा। बहुत खतरनाक ढलान है, एकदम स्टीप है एकदम। डाउन the हिल जाएंगे, फिर वहाँ से ऊपर चढ़ेंगे और पहुँचेंगे गणेश गुफा।
सबसे कठिन यही वाला है, नीचे से ऊपर जाना जो ऊपर।
जय शंकर की। दोस्तों पहले पड़ाव गणेश गुफा से कुछ ही दूरी पहले आपको मिलने वाला है जी गणेश नाला, जो कि आपको करना पड़ता है क्रॉस। बहाव की आपको तेज तेज आवाज़ सुनाई दे रही होगी जी। और ऑफ सीजन में आते हो फिर तो यहाँ पे ग्लेशियर होता है जी बहुत बड़ा, लेकिन फिलहाल के लिए हमें वाटर क्रॉसिंग करनी होगी और फिर पहुंचेंगे जी गणेश गुफा की तरफ।
क्या नाम है इसका? गणेश नाला।
पकड़ो।
गणेश पार्क में रुकने के बाद अगला चरम होता है जी गणेश गुफा तक पहुंचना, जो कि एक अत्यंत चुनौतीपूर्ण मार्ग है। ये स्थान शिव भक्तों के लिए विश्राम स्थल भी माना जाता है। गुफा के चारों ओर पर्वत श्रृंखलाएं भक्तों को एक विशेष आध्यात्मिक अनुभव देती है।
सुबह के पाँच बज के पंद्रह मिनट और फाइनली अंधकार हट चुका है और सवेरा हो चुका है। अभी तक का जो हमने सफ़र तय किया है, सच मानो तो बहुत ज़्यादा डिफिकल्ट था। हर पाँच कदम में सांस फूल रहा है, हर पाँच कदम बाद बैठना पड़ रहा है। शंकर जी कृपा बनाए रखे, जय हो। तो जी देखो भोले, ये रहा बहुत ही खूबसूरत ब्रह्म कमल। कहते हैं कि चांदनी रात को तो ये प्रॉपर अच्छे तरीके से खिल जाता है, एकदम अपना प्रॉपर आकार ले लेता है। और ऐसे ही आपको घाटी में बहुत सी जड़ी बूटी देखने को मिलने वाली है। ब्रह्म कमल को तोड़ते बिल्कुल नहीं है, ये बहुत ही बड़ा पाप होता है ब्रह्म कमल को तोड़ना। और देख सकते हो कितनी खूबसूरत रंग बिरंगी यहाँ पर वन्य ये जो जड़ी बूटी होती है वो लगी हुई है। और फाइनली हम आ पहुंचे हैं जी गौरीकुंड में। हे मेरी माई सच्चियाँ जोता वाली माता तेरी सदा ही जय। दर्शन कीजिए जी पवित्र गौरीकुंड पार्वती कुंड के। बोले शंकर महाराज की जय, गौरा मैया की जय। साथ ही साथ सारे श्रद्धालु आसपास। जय माता दी, जय गौरा मैया। बोले शंकर भगवान की जय, माता पार्वती की जय, शिव परिवार की जय। महामाई का आशीर्वाद प्राप्त कर लिया है और इस साइड आपको गौरीकुंड के भी पवित्र दर्शन करवा दिए हैं। और अब हम प्रस्थान करेंगे जी आगे किन्नौर कैलाश की तरफ।
क्योंकि बाबा के पास जाना है तो मैया से तो आज्ञा लेनी पड़ेगी।
आज्ञा लेनी होगी तो इसी बात पे बोलेंगे बाबा बाबा सब करे,
मैया कहे न कोई,
बाबा के दरबार में
जो मैया कहे सो होए।
बोला शंकर भगवान की जय।
भगवान की जय।
नौ बज के पच्चीस मिनट एंड स्टिल डेस्टिनेशन बहुत दूर है अभी।
गुफा से अगला और अंतिम चरण किन्नौर कैलाश शिवलिंग तक का है, जो इस यात्रा का सबसे महत्वपूर्ण भाग माना जाता है। यहाँ का नवासी फीट ऊंचा शिवलिंग अपने आप में ही चमत्कारी माना जाता है।
तो अब ऐसा हो चुका है कि ऑक्सीजन लेवल कम होने के कारण हेडेक बहुत तगड़ी हो रही है। लास्ट पैच रह गया है, यहाँ से ऊपर चढ़ के तो बाबा के दर्शन होंगे। अगर मौसम क्लियर होता फिर तो यहीं से दर्शन हो जाते, लेकिन हम तो ऊपर पहुँचेंगे, स्पर्श करके आएंगे बाबा को। आ जाओ इधर। हे मेरे शंकर, पहुंच गए बाबा के दर पे। लाइन लगी हुई है दर्शनों की। जय हो। बोलो बाबा किन्नौर कैलाश की जय। सुबह से जब चल रहे थे पता नहीं लग रहा था कि पहुंच भी पाएंगे या नहीं पहुंच पाएंगे, लेकिन बाबा है हमारे, उन पे आस बना के रखी है। बाबा ने यहाँ पे बहुत परीक्षा ली और फाइनली पहुंच चुके हैं। तो बोलिए किन्नौर कैलाश की जय। हर हर महादेव।
किन्नौर कैलाश भारतीय राज्य हिमाचल प्रदेश के किन्नौर जिले में स्थित Kailash पर्वत है। हिंदू पौराणिक कथाओं के अनुसार भगवान शिव और देवी पार्वती किन्नौर कैलाश में निवास करते हैं। ये हिमालय में अलग अलग स्थानों पर पांच अलग अलग चोटियों के समूह में चौथा सबसे महत्वपूर्ण शिखर है, जिन्हें सामूहिक रूप से पंच कैलाश या फिर पांच कैलाश के रूप में जाना जाता है। अन्य महत्व के मामले में पहले स्थान पर Kailash पर्वत, दूसरे पर आदि कैलाश, तीसरे पर श्रीखंड कैलाश, चौथे पर किन्नौर कैलाश और पांचवें स्थान पर मणिमहेश कैलाश आते हैं। किन्नौर कैलाश के शिखर की ऊंचाई उन्नीस हजार आठ सौ सत्तर फीट है और इसे हिंदू और बौद्ध दोनों धर्मों के द्वारा पवित्र माना जाता है। पौराणिक कथा के अनुसार इस पर्वत पर ही भगवान शिव और माता पार्वती का पहली बार मिलन हुआ था, यानी कि पहली बार दोनों ने एक दूसरे को इसी जगह पर देखा था। जब शिव पार्वती का मिलन हुआ तब यहाँ पर ब्रह्म कमल का पुष्प खिल उठा, जिसका तेज पूरे संसार में फैल गया था। किन्नौर कैलाश शिखर के पास एक प्राकृतिक तालाब या फिर कुंड है, जिसे पार्वती कुंड या फिर गौरी कुंड के नाम से जाना जाता है और मान्यता है कि इसकी रचना देवी पार्वती ने ही की थी और लंबे समय तक उन्होंने यहाँ पर पूजन किया था। हिमालय की बर्फीली चोटियों में कई देवस्थान है, इनकी धार्मिक मान्यताएं भी बहुत अधिक हैं। ऐसा ही एक पर्वत है किन्नौर कैलाश।
किन्नौर कैलाश जी का शिवलिंग नवासी फीट ऊंचा है। इसके आसपास बर्फीले पहाड़ों की चोटियां हैं जो इसकी खूबसूरती में चार चांद और लगाते हैं। अत्यधिक ऊंचाई पर होने के कारण किन्नौर कैलाश शिवलिंग चारों ओर से बादलों से घिरा रहता है। ये हिमाचल के दुर्गम स्थान पर स्थित है, इसीलिए यहाँ पर ज्यादा लोग दर्शन के लिए नहीं आ पाते। किन्नौर कैलाश का प्राकृतिक सौंदर्य मंत्रमुग्ध कर देने वाला है। किन्नौर कैलाश की सबसे बड़ी विशेषता ये है कि ये शिवलिंग दिन में कई बार रंग बदलता है। सूर्योदय से पूर्व सफेद, सूर्योदय होने पर पीला, मध्य काल में लाल हो जाता है। इसके बाद फिर पीला और सफेद होते होते संध्या काल में इसका रंग काला हो जाता है। हालांकि रंग बदलने के पीछे का कारण आज तक स्पष्ट नहीं हो पाया है। अन्य महत्वता ये भी है कि महाभारत काल के दौरान यहीं पर भगवान शिव और अर्जुन में युद्ध हुआ था और अर्जुन को पाशुपतास्त्र की प्राप्ति यहीं पर हुई थी।
तो जी इस तरफ बैठी है हमारी पूरी मंडली। दर्शन कैसे रहे? बहुत अद्भुत, बहुत अद्भुत, बहुत अद्भुत। कैसे रहे मेवाड़ा जी? बहुत बढ़िया। कितने Kailash कर लिए अभी तक? दो Kailash. बोलो हर हर। हाँ जी इंदर जी, बहुत बढ़िया। बोलो शंकर भगवान की जय हो। दोपहर के डेढ़ बजे बाबा को नमन करके अब हम प्रस्थान कर रहे हैं जी वापस गणेश पार्क की तरफ। हर हर महादेव।
भक्तों का मानना है कि इस शिवलिंग के दर्शन से ही उनके सभी कष्ट दूर हो जाते हैं। शिवलिंग तक पहुंचने का मार्ग कठिन और ऊंचा है, लेकिन जैसे ही शिवलिंग के दर्शन होते हैं हर भक्त का मन श्रद्धा और आस्था से भर जाता है। किन्नौर कैलाश की ये यात्रा आत्मा को शांति और महादेव का आशीर्वाद देती है। अब हम पहुंचते हैं श्रीखंड कैलाश, जिसे पंच कैलाशों में से सबसे कठिन और चुनौतीपूर्ण यात्रा माना जाता है।
श्रीखंड कैलाश की यात्रा को पंच कैलाश की सबसे कठिन यात्रा माना जाता है और ये हिमाचल प्रदेश के जाऊं गांव से शुरू होती है।
ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मोक्षीयमामृतात्। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं
श्रीखंड कैलाश हिमाचल प्रदेश के कुल्लू के निर्मण जिले में स्थित एक हिंदू तीर्थ स्थल है, जिसे भगवान शिव और उनकी पत्नी देवी पार्वती का निवास स्थान माना जाता है। इसे भारत की सबसे कठिन यात्राओं में से भी एक कहा जाता है। पंच कैलाश में श्रीखंड कैलाश का तीसरा दर्शन आता है और श्रीखंड कैलाश की यात्रा अति दुर्गम है। अठारह हज़ार पाँच सौ सत्तर फीट की ऊंचाई पर श्रीखंड पर्वत की चोटी पर पचहत्तर फीट का शिवलिंग है, जिसके दर्शन करने श्रद्धालु देश और विदेश से आते हैं।
जय शंकरी दोस्तों, हर हर महादेव। इस समय हूँ मैं Chandigarh I S B T forty three पे, थोड़ा सा टाइम से लेट चल रहे हैं और अभी के लिए फ़िलहाल के लिए बस पकड़ेंगे रामपुर बुशहर के लिए।
श्रीखंड यात्रा करने के लिए सबसे पहले आपको दिल्ली या फिर चंडीगढ़ आना होगा। यहाँ से आप रिकांगपिओ जाने वाली बस में बैठकर रामपुर बुशहर पहुँचेंगे। चंडीगढ़ से रामपुर का सफ़र तकरीबन ढाई सौ किलोमीटर का है, जिसे आप सात से आठ घंटे में कवर कर सकते हैं। और चंडीगढ़ से रामपुर के लिए दिन की आखिरी बस शाम के साढ़े आठ बजे Chandigarh I S B T forty three से चलती है, जिसमें आपकी साढ़े पाँच सौ रुपये टिकट रामपुर बुशहर तक लगेगी। अब ट्राई कीजिए कि आप भी ओवरनाइट जर्नी करके सुबह सुबह रामपुर पहुंच जाएं। रामपुर तक का सफ़र आपका बहुत खूबसूरत होगा, जिसमें आप सोलन, शिमला, कुफरी और नारकंडा पार करते हुए रामपुर बुशहर पहुंचेंगे।
रामपुर से आपको अगले दिन सुबह जाऊं विलेज जाना होगा और जाऊं जाने के लिए आपको रामपुर बुशहर के बस स्टैंड से सबसे पहली गाड़ी आठ बजे मिलेगी। लेकिन अपनी यात्रा शुरू करने से पहले आपको शिव जी के पवित्र स्थल देवधांग में दर्शन करना अनिवार्य होता है। देवधांग मंदिर जाऊं विलेज से पच्चीस किलोमीटर पहले है। आप जाऊं जाने वाली बस में बैठकर देवधांग तक का टिकट लेकर आराम से यहाँ पर उतर सकते हैं और यहाँ से आप एक किलोमीटर डाउन the हिल जाकर देवधांग मंदिर में दर्शन कर सकते हैं। माना जाता है कि जब भस्मासुर शिव जी को भस्म करने के लिए आतुर था, तब मंदिर की प्राचीन गुफा से होते हुए भगवान शिव श्रीखंड कैलाश तक पहुंचे थे और काफी समय तक वहां पर भगवान शिव ने तप किया था।
ये शिवलिंग,
अच्छा ठीक है जी।
ये गंगा मैया, इसमें पानी आता है, यहाँ पानी का अभिषेक होता रहता है। ये चरणामृत के लिए आ रहा है। ये नाग देवते, ये गणपति महाराज, इधर शक्ति माता है, माता पार्वती, उधर महावीर जी है,
बजरंगबली।
बजरंग वाली जी। ऊपर देखो ये शिवलिंग है ऊपर वाला, इस गुफा में गए थे श्रीखंड ऊपर, ये गुफा दिख रहा है ऊपर।
अच्छा, ये ऊपर वाली।
देवधांग मंदिर में तो पंडित जी ने बहुत ही सुंदर दर्शन करवा दिया भोले बाबा के, और साथ ही साथ गुफा के भी दर्शन करवा दिए जहाँ से शिव जी श्रीखंड कैलाश के लिए ऊपर गए थे। बाकी मान्यता यही है कि अपनी श्रीखंड जी की यात्रा शुरू करने से पहले आपको यहाँ पर दर्शन करने अनिवार्य होते हैं और तभी आपकी यात्रा सफल मानी जाती है। तो अगर आप भी श्रीखंड महादेव जी के दर्शन करने आ रहे हैं तो आप देवधांग मंदिर में ज़रूर आए अपनी यात्रा पूर्ण करने के लिए। जयकारा वीर बजरंगी, हर हर महादेव।
हर हर महादेव, जय शंकर।
देवधांग में दर्शनों के पश्चात भगवान शिव से आप प्रार्थना कीजिए कि आपकी यात्रा मंगलमय हो और फिर आप दोबारा से बस लेकर पहुंच जाइए जाऊं विलेज, जो कि श्रीखंड यात्रा का बेस कैंप है।
कल शाम को चार बजे से अपने घर से निकला हुआ था, आज साढ़े बारह बजे जाऊं विलेज पहुंचे हैं। अब जाऊं विलेज में हमने वैसे स्टे की ऑप्शंस ढूंढने की कोशिश की, इतनी अच्छी ऑप्शंस यहाँ पे है नहीं, तो हम अभी के लिए फ़िलहाल बढ़ रहे हैं सिंघाड़ के लिए। सिंघाड़ जाऊं से दो किलोमीटर दूर है, तो हमारा यात्रा का दो किलोमीटर आज ही कंप्लीट हो जाएगा। आज का नाइट स्टे हम सिंघाड़ में लेंगे और कल सिंघाड़ से अपनी यात्रा शुरू करेंगे।
दोस्तों, जाऊं विलेज से ही श्रीखंड कैलाश के प्रथम दर्शन होते हैं।
रुकने की अगर बात करें तो आप जाओ से दो किलोमीटर की हाइक करके सिंघाड़ आ जाइए, जहां पर आपको रुकने की अच्छी सुविधा मिल जाएगी। हम भी आज के लिए सीधा सिंघाड़ जाएंगे और वहां पर विश्राम करेंगे। सिंघाड़ में आपको जाओ से ज़्यादा अच्छे और कंफर्टेबल होम स्टे देखने को मिलेंगे, जिनका चार्ज सात सौ से हज़ार रुपये तक होगा।
तो जी दोस्तों, हमने सिंघाड़ में रूम ले लिया यार आराम करने के लिए, क्योंकि बॉडी रेस्ट मांग रही थी। ये देख सकते हो, ये हमें नाइन हंड्रेड रुपीज़ का रूम मिला है विद अटैच वॉशरूम। तीन बंदे सो सकते हैं आराम से और वॉशरूम काफ़ी नीट एंड क्लीन है, ये बढ़िया बात है। गीज़र लगा हुआ है अच्छा सा।
ओवरनाइट जर्नी करके जब हम भी सिंघाड़ पहुंचे तो बॉडी को रेस्ट देना भी ज़रूरी था, इसीलिए म्यूचुअल अंडरस्टैंडिंग और डिसीजन से हम भी सिंघाड़ में आ रुके और यात्रा शुरू करने से पहले अपनी बॉडी को हमने अच्छे से आराम दिया और रात होते ही खाने का आनंद लेकर हम सो गए।
आज है जी हमारी यात्रा का दूसरा दिन और इस समय है हम सिंघाड़ कैंप साइट पर। सिंघाड़ से आज हम निकलने वाले हैं थाचड़ू या फिर काली टॉप की तरफ। कुछ ही देर में ब्रेकफास्ट लग जाएगा। अपने जो साथी हैं वो तैयार शियार हो रहे हैं। सुबह सुबह से उठकर जस्ट मैं मौसम को एनालाइज कर रहा हूँ, देख रहा था कि बारिश ना आ जाए, लेकिन मौसम क्लियर है और किसी भी समय सूर्योदय हो सकता है। होम स्टे से निकल चुके हैं हम और यात्रा में आगे प्रस्थान करने वाले हैं। जय भोले की, जय भोले की, जयकारा वीर बजरंगी, हर हर महादेव। आगे बढ़ते बढ़ते यहाँ पर हमें सिंघाड़ में मंदिर दिखाई दिया है, जहाँ पर बाबा महादेव जी का, शिव जी का आशीर्वाद लेंगे और अपनी यात्रा में फिर आगे प्रस्थान करेंगे। जय भोले की। तो जी जैसे ही आप सिंघाड़ में जो मेन मंदिर है वहाँ से क्रॉस करके आगे आओगे तो यहाँ पर ये देख सकते हो वॉशरूम की फैसिलिटीज़ है। यहाँ पर ये प्रॉपर रजिस्ट्रेशन हॉल होता है जहाँ पर आपकी रजिस्ट्रेशन होती है और रहने सहने की सुविधा होती है और भंडारे चल रहे होते हैं। अभी कुछ ही दिनों में यहाँ पर रजिस्ट्रे रजिस्ट्रेशन काउंटर्स ओपन कर दिए जाएंगे और यहीं पर रजिस्ट्रेशन हुआ करेगी सभी की। वॉशरूम्स की फैसिलिटी भी यहाँ यहाँ पर रहती है और भंडारे की भी यहाँ पर पूरी पूरी सुविधा रहती है। जितने दिन भी यात्रा चलती है उन सभी दिनों में भंडारे की पूरी पूरी सुविधा रहती है। और यहाँ पर देखो जी शंकर जी का कितना प्यारा स्वरूप है।
आशीर्वाद लेते हैं और बढ़ते हैं आगे।
जाऊं विलेज से श्रीखंड महादेव की एक साइड की दूरी कुल पैंतीस किलोमीटर बताई जाती है, जिसे यात्री लगभग तीन दिन में पूरा करते हैं। यात्रा के दिनों में सिंघाड़ में आपको भंडारे की सुविधा भी देखने को मिलती है और सिंघाड़ से लगभग चार किलोमीटर की दूरी पर आपको यात्रा का तीसरा पड़ाव देखने को मिलता है, जिसे बराटी नाला के नाम से जाना जाता है।
ऐसी स्टीप स्टेयर्स आपको बहुत जगह पे देखने को मिलने वाली है कि आप पहले सीढ़ियाँ चढ़कर ऊपर जा रहे हो, स्टेप्स चढ़कर ऊपर जा रहे हो, फिर अचानक से आपको सारे स्टेप्स नीचे उतरने पड़ रहे हैं दूसरी साइड से। ऐसा बहुत सारे पैच आपको देखने को मिलेंगे स्टार्टिंग में ही। हर मुश्किल का एक ही उपाय, बोलो, बोलो ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। इस समय हम आ पहुँचे हैं बराटी नाला में और यहाँ पर शंकर जी का बहुत ही सुंदर स्वरूप स्थापित किया गया मंदिर के अंदर। बाबा का आशीर्वाद ले लिया, थोड़ा सा यहाँ पर आराम करेंगे और फिर थाचुड़ी की तरफ आगे हम प्रस्थान करेंगे। जय भोले की।
कहा जाता है कि बराटी नाला में एक बाबा जी पूरे वर्ष यहाँ पर ही रहते हैं, चाहे यहाँ पर बर्फ गिरे या जितनी भी गर्मी हो, यात्रा चले या ना चले, आपको बाबा जी यहीं पर देखने को मिलेंगे।
बराटी स्थल समुद्र तल से लगभग तेईस सौ मीटर की ऊंचाई पर स्थित है। यहाँ पर ब्रास नामक पेड़ काफ़ी पाए जाते हैं, इसीलिए इस स्थल का नाम बराटी से जाना जाता है। तो जी यहाँ पर दो छोटे छोटे वाटर स्ट्रीम के संगम भी होते हैं और बाकी यहाँ पर ब्रास के पेड़ काफ़ी ज़्यादा पाए जाते हैं, इसीलिए इस जगह को बराटी नाला के नाम से जाना जाता है। तो फिलहाल हम बराटी नाला क्रॉस करते करते आगे थाचड़ू पहुँचेंगे। जय शंकर की। तो जी थोड़ी सी पेट पूजा फिर काम दूजा। जय बोलेगी।
बराटी नाला से आगे बढ़ते समय आप अपने साथ पानी ज़रूर लेकर चलें, क्योंकि थाचड़ू तक आपको तकरीबन आठ किलोमीटर की खड़ी चढ़ाई देखने को मिलेगी और थाचड़ू तक आपको पानी की बहुत कम सुविधा मिलेगी।
तो जी रास्ते में साथी मिल चुका है, चलो भैरव जी। रास्ते में आपको पानी का बिल्कुल भी सोर्स नहीं मिलेगा क्योंकि झरने जो है वाटर स्ट्रीम्स हैं एक साइड रह जाती है। आप प्रॉपर डेंस फॉरेस्ट से होकर आगे बढ़ते हो। सो मेक श्योर आप था, थाचड़ू के लिए बराटी नाला से अच्छा पानी लेके निकले, ताकि ये जो आपका पैच है जिसे कम से कम चार घंटे लगने हैं वो आराम से निकल जाए। हमारी भी बोटल्स तो आधी आधी रह गई है तीनों की, बाकी होप फॉर the best. हमें बराटी नाला से निकले हुए कम से कम दो घंटे होने वाले हैं और देखते हैं कि कितनी देर में पहुंचते हैं ऊपर। जय भोले की।
जाऊं विलेज से थाचड़ू की दूरी लगभग बारह से तेरह किलोमीटर बताई जाती है और थाचड़ू को डांडी धार के नाम से भी जाना जाता है क्योंकि ये खिंचाव सत्तर डिग्री के कोण के साथ एकदम खड़ी चढ़ाई है। थाचड़ू की ओर बढ़ते समय आपको हरे भरे देवदार के पेड़, वन्य जीव और दूर से झरने दिखाई देते रहेंगे। सुबह नौ बजे चलकर हम शाम के पाँच बजे थाचड़ू आ पहुंचे, जहां पर सबसे पहले हमने रहने के लिए कैंप लिया और चाय पानी ग्रहण किया।
पाँच बज के तेरह मिनट और इस समय हम पहुंच चुके हैं थाचड़ू में। कुकर की सीटियाँ बज रही है, बस दिल कर रहा है कि जल्दी से जल्दी खाना खा लें। आगे काली घाटी जाने में हमें दो घंटे तो लगेंगे मेरे हिसाब से। यहाँ से तीन किलोमीटर खड़ी चढ़ाई है, तो वो हम कल कवर करेंगे। बाकी का अभी के लिए फ़िलहाल के लिए यहाँ पर अकोमोडेशन ढूंढते हैं, रहने का देखते हैं और आपको फिर अपडेट देते हैं। जय भोले की। तो जी थाचड़ू में आकर ज़्यादा ऊपर नहीं हम गए, यहीं पर टेंट ले लिया हमने। थ्री फिफ्टी रुपीज़ में शेयरिंग बेसिस पर यहाँ पर हम रह सकते हैं। बीच में ही खाना वाना इंक्लूडेड है और साथ ही साथ देख सकते हो बहुत बड़ी कैंप साइट है यहाँ पर। और सामने है जी महादेव शिव जी शंकर जी का भोले बाबा का मंदिर, जिसमें आशीर्वाद प्राप्त करते हैं बाबा का। जय भोले की जय हो शंकर जी।
और सामने दिखाई दे रही है जी ऊंची ऊंची शिखरें, जय हो। तो ही दोस्तों, एक साइड सूरज सूर्यदेव अस्त होने वाले हैं और दूसरी तरफ बाबा के दर्शन हो रहे हैं जी, साक्षात सामने श्रीखंड महादेव जी के साक्षात दर्शन हो रहे हैं। मैं अभी आपको क्लिप दिखाता हूँ जूम करके। तो इसी बात पे कमेंट सेक्शन में हर हर महादेव और श्रीखंड महादेव की जय ज़रूर लिखिएगा।
श्रीखंड कैलाश का दूसरा दर्शन थाचड़ू से किया जा सकता है। शिव मंदिर थाचड़ू से अगर आप श्रीखंड चोटी की तरफ देखेंगे तो आपको बाबा के शिवलिंग के सुगम दर्शन हो जाएंगे।
चलो जी, देख सकते हैं खाना आ गया है। जय शंकर की, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, शिव जी सदा सहाय। सामने है भोले भंडारी, पहले उनको भोग लगाते हैं। जय हो शंकर जी, जय हो। और अब खाना ग्रहण करके जल्दी से जल्दी सोने के तैयार सोने की तैयारी करेंगे। आज का सफ़र हमारा कम से कम पाँच छः घंटे का रहने वाला है। दो घंटे यहाँ से काली टॉप, फिर समझ लो तीन चार घंटे आगे भीमद्वारी तक। जयकारा वीर बजरंगी, हर हर महादेव, जय शंकर की। जय भोले बाबा। चलिए जी, यात्रा में अब हम बढ़ते हैं काली टॉप की तरफ। फिलहाल के लिए यही बताया जा रहा है कि काली टॉप तक हमें खड़ी चढ़ाई मिलेगी और काली टॉप के बाद जो सात आठ किलोमीटर है वो नॉर्मली इजीली हम कवर कर पाएंगे। तो सुबह के सवा आठ बजे हम निकल चुके हैं काली टॉप की तरफ, भोले बाबा का आशीर्वाद प्राप्त करके। और सुबह सुबह तो बहुत ठंड थी और नींद भी पूरी हो चुकी है। ये दो दिन हम आराम से उठे हैं क्योंकि थोड़ा सा बॉडी को भी कंफर्ट चाहिए। अब कल के दिन हम अर्ली मॉर्निंग उठकर भीमद्वारी से निकलेंगे।
यूं तो सारी यात्रा ही बहुत दुर्गम है, लेकिन थाचड़ू से काली घाटी की चढ़ाई बहुत कठिन है, जो कि आपको अंदर से थका देगी।
हल्की सी पगडंडी है, इस साइड भी खाई है और इस साइड भी खाई है। अभी बस हमें पहाड़ चढ़ते जाना है ऊपर की तरफ। जय शंकर की।
छोटे छोटे कदम लेकर और हिम्मत जुटाते हुए हम भी आगे बढ़ते रहे।
तो जी चलते चलते आप पहुँचे हैं काली टॉप में। सामने है माँ काली जी का मंदिर और यहाँ पर नेटवर्क्स वगैरह आ रहे हैं। देखो जी ये है यहाँ पर काली माँ का मंदिर। जय माँ काली, जय माँ काली, जय माँ काली, जय माँ।
अगर मौसम साफ रहे तो काली टॉप से आप श्रीखंड कैलाश का तीसरा दर्शन कर सकते हैं।
तो जी काली मैया का नाम लेकर और शंकर जी का नाम लेकर अब हम काली घाटी से नीचे उतर रहे हैं। ये जितना हम अभी डाउन the हिल जा रहे हैं ये सारा वापसी के टाइम पे ऊपर चढ़ना पड़ेगा, एकदम स्टीप चढ़ाई है समझ लो। यहाँ से सामने श्रीखंड महादेव के भी दर्शन हो रहे हैं, वो सामने बाबा विराजमान है। इस साइड है पार्वती बाग, इस साइड है जी सात बिंदियाँ। जय हो जय हो जय हो जय हो। फिलहाल के लिए अभी हम ये रूट पकड़ते पकड़ते वो वहाँ पे टेंट्स लगे हैं, वहाँ पर हल्का सा आराम करके रास्ता पकड़ते पकड़ते वो छोटा सा ग्लेशियर है पिघल रहा है, वो क्रॉस करते करते आगे बढ़ेंगे। जय भोले की।
काली घाटी से नीचे उतरते समय एक किलोमीटर की दूरी पर आपको भीमतलाई मिलेगी। बरसात के मौसम में तो यहाँ पर बहुत पानी रहता है, लेकिन फिलहाल के लिए यहाँ पर सूखा पड़ा हुआ है।
वहाँ से काली टॉप से हम आए थे नीचे घाटी में, ये नीचे भीमतलाई है। फ़िलहाल के लिए तो एकदम ड्राई पड़ी है, सूखी पड़ी है भीमतलाई। बरसातों के सीज़न में बहुत पानी होता है, यहाँ से निकलना टास्क बन जाता है। और भीमतलाई में आपको थोड़े बहुत टेंट्स देखने को मिल जाएंगे, हल्का आराम कर सकते हो। और फिर उस चोटी के ऊपर वहाँ पर है कुंशा, कुंशा पार करते करते आज हम पहुँचेंगे भीमद्वारी। मौसम भी ख़राब होने की कगार पर है, देख सकते हो काले बादल छा गए हैं घाटी में। जय भोले की। एकदम संकरा रास्ता आ गया है, केवल एक पैर रखने की जगह समझ लो। और अगर सामने से कोई आ जाए किसी ना किसी को तो ब्रेक लगानी पड़ेगी। बहुत डिफ़िकल्ट है ये पैच। जय शंकर की, हर हर महादेव, जय शंकर की।
जय बोले दी।
ग्लेशियर देख के थोड़ी सी धक धक होने लग गई थी कि कैसे क्रॉस करेंगे, क्योंकि पिछले साल जब यात्रा हो रही थी तो इस ग्लेशियर ने बहुत तंग किया था सभी श्रद्धालुओं को। फाइनली ग्लेशियर पार करके आगे आ गए हैं। कुंशा रुकेंगे, कुंशा में थोड़ा बहुत खाना पीना करेंगे। कुछ बस लोकल बंदे जा रहे थे, पोर्टर थे, एक ग्रुप जा रहा था, उनका समझ लो साथ ले लिया और ग्लेशियर पार हो गया। कल से ना, कल से बहुत चल रही है, पैर डगमगा रहे हैं। और साथ में देखो खाई कितनी गहरी है। कुंशा आ जाए जल्दी से, लंच करेंगे वहाँ पे। शुक्र है टेंट दिखाई दिए, वो बस कुंशा आ गया वहाँ पे। जय शंकर की मेरे महादेव, शक्ति दो। कुंशा पहुँचे इस समय हम और यहाँ पर लंच करेंगे। फ़िलहाल के लिए हम तो बाहर बैठ के खाना खाएंगे क्योंकि हल्की हल्की हवा चल रही है, बाहर बैठ के आराम आएगा। और बस शंकर जी का नाम लेके चलते जा रहे हैं। बाबा ऐसे ही बस अपना साथ बनाए रखें। देख सकते हो ये सारा टोटल ये कुंशा है, यहाँ पे आपको टेंट्स वगैरह लगे हुए दिख रहे हैं। और इसके बाद तो फिर सीधा स्टॉप आएगा भीमद्वारी। जय शंकर की। यहाँ पे तो पानी का बहाव भी बहुत तेज़ है, ऊपर से ग्लेशियर के भी हालात देख सकते हो कैसे चल रहे हैं। ऑफिशियल डेज में तो ये ग्लेशियर ही पिघल जाएगा सारा। जय शंकर की। पहाड़ों के पहाड़ बस चढ़ते जा रहे हैं। यही सोचते हैं कि अगले पहाड़ से चलो भीमद्वारी दिखने लगेगा, लेकिन फ़िलहाल अभी फिर से ये पहाड़ क्रॉस करके जाना है और फिर भी कंफर्म नहीं है कि भीमद्वार की झलक कब मिलेगी। जय बोले कि फाइनली भीमद्वारी आप पहुँचे हैं। जय हो जय हो जय हो। यहाँ पे कोई भी टेंट में आज के लिए आसरा लेंगे, नाइट स्टे करेंगे और फिर देखो जी कल ऊपर जा रहा है रास्ता। जय शंकर की। पांच ग्लेशियर अभी तक क्रॉस कर लिए हैं, this is the sixth one और बहुत बड़ा है ये ग्लेशियर। और इस ग्लेशियर को पार करके आप मेन कैंप साइट पे पहुंचते हैं भीम द्वारी में।
तो जी भाइयों और बहनों, ये हमने टेंट ले लिया है भीम द्वारी में। तीन बंदों का टेंट है, आराम से। चार कंबल पहले पड़े हुए थे, एक हमने एक्स्ट्रा ले लिया, पांच हो गए हैं। और बस कुछ ही देर में ढेरी होने वाले हैं। जय शंकर की। फाइव हंड्रेड रुपीज़ में शेयरिंग बेसिस, ओ सॉरी शेयरिंग बेसिस बोल दिया, फाइव हंड्रेड रुपीज़ में हमें पर्सनल टेंट मिल गया। बीच में रात का डिनर इंक्लूडेड है। बाकी कण कण में शंकर है। शाम का समय हो गया जी भक्तों, कुछ ही देर में हमारा डिनर लग जाएगा। फिलहाल के लिए जो नोटिस कर पा रहा हूँ वेदर में, ऊपर ऊपर टॉप टॉप पे बर्फ़ पड़नी शुरू हो गई है, नीचे हल्की हल्की बारिश आ रही है अभी। और मौसम देख सकते हो जी, इस साइड श्रीखंड महादेव जी विराजमान है इस पहाड़ी के पीछे, जिनके दर्शन दोपहर तक तो बहुत क्लियर हो रहे थे, लेकिन दोपहर के बाद बादल आ गए थे घाटी में। और फिलहाल के लिए आप देख रहे हो ऊपर तो अभी ये सारी फ्रेश स्नोफॉल हुई है ये वाली।
बड़ी दिक्कत है इसमें।
जय हो, ओम नमः शिवाय। भोजन आता हुआ।
अगली सुबह ढाई बजे उठकर जब मैं बाहर आया तो आसमान को देखकर हैरान रह गया।
वेरी गुड मॉर्निंग गाइस, सुप्रभात, हर हर महादेव। आज है हमारी यात्रा का चौथा दिन और सुबह के चार बज गए हैं और इस समय हम निकल रहे हैं भीम द्वारी से पार्वती बाग की तरफ। देखो जी, यह है भीम द्वारी कैंप साइट और बहुत सारे श्रद्धालु ऑलरेडी निकलना शुरू हो गए हैं तीन बजे से ही। सुबह चार बजे ग्लेशियर पार करना is not a easy task. देख सकते हो जी, सारे लोग टॉर्च लेके जा रहे हैं। नीचे से हम ग्लेशियर पार करके आए हैं। जय भोले की।
सुबह चार बजे अपनी यात्रा भीमद्वारी से शुरू करके सुबह के साढ़े पाँच बजे हम पहुंच जाते हैं पार्वती बाग।
नमः पार्वती पतये हर हर महादेव शंभो। जय भोलेनाथ। सिर पे रखना हाथ। दो रास्ते जा रहे हैं, एक जा रहा है जी सामने से शॉर्टकट रास्ता ग्लेशियर से होकर, दूसरा रास्ता जा रहा है नैन सरोवर से होकर। Let's see किधर से जाएंगे। जय भोले की। ये एकदम खड़ा ग्लेशियर है। वो दो बंदे मेरे को वो पॉइंट पे दिख रहे हैं, लेकिन उसके आगे जाना तो इम्पॉसिबल, नेक्स्ट टू इम्पॉसिबल लग रहा है, क्योंकि एकदम खड़ी चढ़ाई है और मेजोरिटी ऑफ बंदे जा भी शॉर्टकट से रहे हैं। आगे पता नहीं यार कैसे जाओगा, बहुत दुविधा आ गई है यहाँ से आगे जाने की। जय शंकर की।
पार्वती बाग में पहुंचकर हमने देखा कि ज़्यादातर यात्री श्रीखंड चोटी पर शॉर्टकट की तरफ से जा रहे हैं और लोकल पोर्टर्स द्वारा वहां पर रोप्स भी लगाई गई थी, तो इसीलिए हमने भी ऊपर जाने के लिए शॉर्टकट लेने का निर्णय किया।
फाइनली आगे बढ़ते हुए हिम्मत कर ली है किसी तरह। तो पैर पर रख छोड़ बोले रोप लगाई है यहाँ पर लोकल गाइड्स ने। जय भोले की।
यात्रा के ऑफिशियल डेज में ये रास्ता बंद हो जाता है और तब सिर्फ आप नैन सरोवर से होकर ही श्रीखंड महादेव तक पहुंच सकते हैं।
बोलो श्रीखंड कैलाश की जय। बड़े वाला ग्लेशियर पार करके ऊपर आ चुके हैं। It was so difficult, damn. फिलहाल के लिए सारे जो जिन्होंने पैकेज वगैरह लिए है गाइड्स के द्वारा इधर बैठे हैं, आराम करेंगे पाँच दस मिनट, फिर आगे निकलेंगे। ऊपर भी खड़ी चढ़ाई है। पानी वानी पीते हैं, कुछ थोड़ा बहुत खाते हैं जो साथ में लेके चले हैं, क्योंकि सुबह से कुछ नहीं खाया है। जय भोले की।
देखो जी लास्ट का कुछ पैच रह गया है, सामने बाबा विराजमान है और खाना वाना खा के निकल चुके हैं। जय भोले की
जय भोले,
जय भोले, जय भोले, जय भोले।
शाबाश शाबाश,
वो देखो जी ऊपर बैठे हैं बाबा, ओ शिखर के ऊपर। जय शंकर की।
Very good very good.
पानी तो ख़त्म होने की कगार पे आ गया था, ग्लेशियर की बर्फ़ डाल डाल के इतना किया है पानी, अभी भी अंदर बर्फ़ दिखाई दे रही होगी आपको। जय भोले की। बस कुछ ही समय और रोप लगाई जा रही है यहाँ पे, फिर पहुँच जाएंगे बाबा के दर पे। जय शंकर की। बोलो शंकर भगवान की जय। सौ मीटर रह गया।
अपना अपना बैलेंस बनाओ, नशा छोड़ दो, ठीक है? ओके, छोड़ दिया,
फटाफट छोड़ दिया रास्ता, खींच लो आगे। भोले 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 भोले, जय शंकर की। फाइनली पहुंचते हुए बाबा के चरणों में। बोलो कैलाशपति की जय। बाबा।
श्रीखंड कैलाश की कहानी बड़ी ही ज़्यादा रोचक है, तभी तो हर कोई यहाँ पर जाना चाहता है। कहते हैं कि भस्मासुर राक्षस ने यहाँ तपस्या की और भगवान शिव से वरदान मांगा। वरदान ये था कि जिसके भी सिर पर भस्मासुर हाथ रखे वह भस्म हो जाएगा। मगर अहंकार में भस्मासुर भगवान शिव के पीछे ही पड़ गया। मजबूरन भोलेनाथ को देवधाम की गुफाओं से होकर श्रीखंड चोटी पर आना पड़ा। राक्षस के डर से मां पार्वती भी रो पड़ी। कहते हैं उनके अश्रुओं से यहाँ पर नैन सरोवर का निर्माण हुआ। इसकी एक एक धार यहाँ से कई किलोमीटर नीचे भगवान शिव के पवित्र मंदिर देवधाम तक गिरती है। बाद में विष्णु जी द्वारा मोहिनी का रूप लेकर भस्मासुर का वध कर दिया गया। एक कथा के अनुसार जब पांडवों को तेरह वर्ष का वनवास हुआ था तो उन्होंने कुछ समय यहाँ बिताया। इसके साक्ष्य वहाँ भीम द्वारा बड़े बड़े पत्थरों को काट कर रखना बताया जाता है। यहाँ पर उन्होंने एक राक्षस को भी मारा था जो यहाँ आने वाले भक्तों को मारकर खाता था। राक्षस का लाल रक्त जब जमीन पर पड़ा तो उस जगह की जमीन लाल रंग की हो गई। यह आज भी वहां पर लाल रंग में मौजूद है।
जयकारा वीर बजरंगी, हर हर महादेव।
बाबा का आशीर्वाद प्राप्त कर लिया। कैसे रहे जी दर्शन? दर्शन काफी अच्छे हुए, बहुत ही टफ टफ ट्रैक है। जिस दिन से निकले हैं ना, बस लोग कह रहे हैं कि ऊपर तक पहुंच नहीं पा रहे, लेकिन यार जो लोकलाइट्स की मदद मिली है ना ऊपर पहुंचने में। ये भी अपना भाई तीर्थन वैली से आया है। जय शंकर की, बम भोले।
जय बम भोले।
तो लोकलाइट्स की बहुत सहायता मिली ऊपर तक पहुंचने के लिए। बाकी आप मेरे सामने लास्ट के दर्शन कर सकते हैं। जय शंकर की और शंकर महाराज की जय, बम बम भोले। तो देखो जी, इस साइड विराजमान है माता पार्वती जी और गणेश भगवान, और सामने विराजमान है देव के देव महादेव शंकर ही शंकर है। कल्याण कीजिएगा प्रभु समस्त संसार का। जय शंकर की जय भोलेनाथ।
शिव के लिंगम के साथ साथ शिखर से बहुत ही दूरी पर भगवान कार्तिकेय का भी एक पर्वत है, जहां आज तक कोई भी नहीं जा सका। कार्तिकेय भगवान के इस पर्वत के शिखर पर पहुंचना नामुमकिन है और कार्तिकेय भगवान का ये पर्वत मुख्य पर्वत के पीछे आपको बहुत ही दूरी पर दिखाई देता है।
चलो जी, बाबा का आशीर्वाद प्राप्त कर लिया है और अब डाउन हिल निकलते हैं। जयकारा वीर बजरंगी, हर हर महादेव, जय भोले की
जय बोले जय बोले।
शिव यूं ही नहीं मिलते। शिव को पाना किसी तप यात्रा से कम नहीं है। जीवन की गति का कारण है शिव। वापसी में नीचे आते हुए हम नैन सरोवर से होके पहले पार्वती बाग पहुंचे।
फिलहाल के लिए हम दोस्तों नैन सरोवर वाली साइड से नीचे उतर रहे हैं। बताए जा रहे हैं ये भीम के हाथों के निशान है। भैया नाम क्या बताया इस जगह का? भीम बॉय। भीम बॉय है। अच्छा ये जय शंकर की। नैन सरोवर से नीचे उतरते हुए शंकर भगवान की जय। बस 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 आराम नाल। क्या हो गया बीच में धसते धसते दोनों की टांगे, निखिल की टांग भी फंस धस गई ग्लेशियर के बीच में, मेरी भी।
देखो जी सामने भीम द्वारी। अभी भैया सा हमारे साथ चल रहे हैं लोकल पोर्टर। भैया आपका नाम क्या है? इनकी सहायता से हम नीचे उतर रहे हैं, चढ़े भी इनकी सहायता से ही थे ऊपर। और अभी फ़िलहाल ब्रह्म कमल का हम ज्ञान ले रहे थे इनसे। भैया बता रहे हैं जब इस घाटी में बर्फ़ पिघल जाएगी
ब्रह्म कमल ही ब्रह्म कमल देखने को मिलेगा।
फिर ब्रह्म कमल ही ब्रह्म कमल देखने को मिलेंगे।
मिट्टी का तो कोई नामो निशान ही नहीं है, पत्थर के बीच से ही।
यहाँ पे पत्थर के बीच में से मिट्टी बिल्कुल नहीं दिखाई देती, ऐसा बताया जा रहा है। और बहुत ही खूबसूरत खूबसूरत ब्रह्म कमल यहाँ पर दिखाई देते हैं। फिलहाल के लिए हिम्मत मार के बस नीचे उतर रहे हैं। सामने भीम द्वारी, वो पानी का एक झरना सा दिख रहा है। बहुत प्यास लगी है, पानी तो हमारा हमारा कब का ख़त्म हो चुका है। नैन सरोवर का नज़दीक से दृश्य। यहाँ से हम नीचे से ग्लेशियर क्रॉस करते करते उस साइड से होके वहाँ पर पार्वती बाग पहुँचेंगे। और आपको बता दें कि पानी की इतनी किल्लत चल रही है ना कि ये देखो मिट्टी वाला पानी भर के पी रहे हैं। ये देख सकते हो बोतल में। फिलहाल के लिए यही मिला। नीचे से देखेंगे तो मिट्टी कितनी जमी हुई है। तो सुबह से पानी मिल ही नहीं रहा, जो मिला तो उससे काम चला रहे हैं।
तीन घंटे और निकालने।
और हाँ, ढाई तीन घंटे और निकाले। फिलहाल पार्वती बाग में झरना मिल जाएगा जहाँ से पानी पी लेंगे, तब तक ये चलाते हैं। जय शंकर की। चलो जी, ये देखिए नैन सरोवर, बहुत ही खूबसूरत। फिलहाल के लिए तो जमा पड़ा है, बर्फ़ पड़ी हुई है जी। और क्या बोलेगी पता नहीं कहाँ से आ रहे हैं, कुछ आइडिया ही नहीं है कहाँ से आ रहे हैं। बहुत ही पवित्र कुंड है ये। और फिलहाल के लिए तो यहाँ पर स्नान करना भी वर्जित है, वैसे भी अंदर जा ही नहीं सकते, पता नहीं कहाँ से ही अगर पैर रखो अंदर धंस जाओगे। बाकी टचवुड, जय शंकर की।
ये यात्रा बेहद कठिनाइयों से भरी होती है, लेकिन श्रीखंड कैलाश के दर्शन से हर भक्त का जीवन धन्य हो जाता है। इस स्थान पर पहुंचकर भक्त महादेव की कृपा और आशीर्वाद का अनुभव करते हैं। आगे की यात्रा हमें उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले में स्थित आदि कैलाश और ओम पर्वत की ओर ले जाती है।
आदि कैलाश को छोटा कैलाश भी कहा जाता है और इसे Kailash पर्वत का प्रतिरूप माना जाता है। आदि कैलाश ओम पर्वत के दर्शन हमने वर्ष दो हज़ार तेईस में अठारह अक्टूबर को संपन्न किए।
ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनान् मृत्योर्मोक्षीयमामृता।
आदि कैलाश की यात्रा उत्तराखंड के पिथौरागढ़ जिले के धारचूला से शुरू होती है।
तो जी फाइनली धारचूला में पहुंच गए हैं और आज का स्टे हम के एम वी एन के रेस्ट हाउस में करेंगे। तो जी सबसे पहले हमारा लंच होगा धारचूला में और फिर उसके बाद जितने भी यात्री हैं उनमें से जो फिफ्टी प्लस हैं उनके हो गए यहाँ पे मेडिकल और आफ्टरवर्ड्स उनको परमिशन मिलेगी आगे जाने के लिए। हम तो अपने मेडिकल्स घर से ही करवा के आए थे, हालांकि जो फिफ्टी प्लस होते हैं उनके मेडिकल्स यहाँ पे भी होते हैं और जो मेडिकल की फ़ीस होती है वो कंपनी द्वारा ही दी जाती है। लेकिन अगर कोई एक्स्ट्रा टेस्ट करवाना पड़ रहा है आपका, लाइक कोई ई सी जी टेस्ट हो रहा है, तो उसके चार्जेस आपको खुद पे करने पड़ते हैं। अभी जाकर अपना लंच इंजॉय करते हैं, काफ़ी थकान हो गई है जी सफ़र में, चार घंटे का सफ़र था और अब अपना लंच करते हैं और उसके बाद आपसे जुड़ते हैं। हर हर महादेव। यह हमारा आज का रूम के एम वी एन के गेस्ट हाउस में देख सकते हैं जी आप। ये देखिए जी हल्का सा बालकनी व्यू है जहाँ से आप नेपाल के और काली रिवर के कांस्टेंट नज़ारे देख सकते हैं, दृश्य देख सकते हैं जी। और इस साइड है जी वॉशरूम। सामने देख सकते हैं जी ये है काली नदी और सामने है जी नेपाल।
दोस्तों भारत के इस साइड को धारचूला और नेपाल वाली साइड को दारचूला कहते हैं। शाम होते ही हम आ पहुंचते हैं नेपाल में।
वेरी गुड इवनिंग जी दोस्तों, नेपाल की मार्केट में आप सभी का हार्दिक स्वागत है जी। सोचा था कि शाम में हम नेपाल की मार्केट में थोड़ा सा टहलेंगे, मार्केट घूमेंगे और इस समय हम पहुंच गए जी नेपाल की मार्केट में। आपको बता दें अगर इंडिया से आप नेपाल में आना चाहो तो यहाँ पे एक छोटा सा पुल है, पुल क्रॉस करके आ सकते हो। इंडिया के इंडिया में भी चेक पोस्ट है, नेपाल में भी चेक पोस्ट है, एस एस बी की चेक पोस्ट होती है, वहाँ पे आप अपना आधार कार्ड दिखा के जी एंट्री करवाते हैं। इंडिया वाली साइड में भी एंट्री करवानी पड़ती है चेक पोस्ट पे और नेपाल वाली साइड में भी, और फिर आप एंट्री कर सकते हैं नेपाल में। इसके साथ ये जो बॉर्डर क्रॉसिंग है, जो पुल है ना, वो ऑलमोस्ट साढ़े छः या सात बजे के आसपास शाम को बंद हो जाता है, तो हमें टाइम से वापस इंडिया की ओर निकलना भी पड़ेगा।
नेपाल की मार्केट घूम के अपने होटल पर वापस आ गए हैं क्योंकि यहाँ पर अब हमारा ब्रीफिंग सेशन होगा।
ओम नमः शिवाय। मेरा नाम अभिनव शर्मा है। मैं आप सभी का धारचूला में स्वागत करता हूं। यहाँ से गुंजी जाएंगे। यहाँ से गुंजी है सेवेंटी किलोमीटर, सत्तर किलोमीटर है गुंजी यहाँ से। इसमें आपको लगभग पाँच से छः घंटा लगेगा जाने में। ये जो रोड है ये पहले पुराना पैदल मार्ग हुआ करता था कैलाश मानसरोवर के लिए, तो वो यात्रा पे लगभग बीस से चौबीस दिन लगते थे जाने में वहाँ पे। अब रोड बन चुकी है, पर रोड अभी लगभग सेवेंटी एटी परसेंट ही बना है। अभी रोड कुछ टूटा है, कुछ बारिश की वजह से ख़राब हुआ है, तो पूरा डामर नहीं हुआ है, जो पूरा तारकोल वाला सड़क होता है वो नहीं है, बट वहाँ तक मोटरेबल रोड है हमारी। हम लोग यहाँ से चार जाएंगे एक बुलेरो कैंपर में, वो फोर बाय फोर कैंपर होगा। रोड्स पे कोई दिक्कत नहीं आती, आराम से वो चला जाएगा वहाँ पे। तो हम सभी लोग चार लोग के हिसाब से एक कैंपर में बैठेंगे। इन केस अगर किसी को कोई दिक्कत आती है या कोई परेशानी आती है तो हम सभी लोग एक फैमिली हैं, हम एक छोटी फैमिली हैं जो साथ रहेंगे। किसी को भी कोई भी तकलीफ़ होती है, दिक्कत होती है, तो सब एक दूसरे की हेल्प करेंगे।
ब्रीफिंग के बाद डिनर करके हम सब बढ़ जाते हैं अपने रूम्स की तरफ आराम करने के लिए, क्योंकि कल का सफ़र थोड़ा मुश्किल होने वाला है।
सुप्रभात जी दोस्तों, very good morning from Dharchula. आज है जी डे थ्री हमारी यात्रा का और आज हम मूव करेंगे धारचूला से लेकर गुंजी तक। ये सफ़र होने वाला है जी तकरीबन सत्तर किलोमीटर का और इसे जो समय लगेगा वो लगेगा तकरीबन तकरीबन पाँच से छः घंटे। आगे जाके सब कुछ चैलेंजिंग ज़रूर होने वाला है, बट फैसिलिटीज़ हमें सारी मिलने वाली है। और साथ ही साथ इस खूबसूरत से दृश्य के साथ होती है हमारी सुबह। और अब बढ़ते हैं जी हम अपने ब्रेकफास्ट के लिए। तो जी गाड़ियाँ लग गई हैं गुंजी जाने के लिए। फोर बाई फोर कैंपर है जी, बोलेरो कैंपर, और हर एक गाड़ी में जी चार चार बंदे ही बिठाए जाएंगे, चार चार यात्री ही बिठाए जाएंगे, ज़्यादा ओवरलोडिंग नहीं की जाएगी। ये बेनिफिट होने वाला है जी।
ओम तत्पुरुषाय विद्महे महादेवाय धीमहि तन्नो रुद्रः प्रचोदयात्। बाबा भोलेनाथ की असीम कृपा से हम लोग धारचूला से गुंजी की ओर प्रस्थान कर रहे हैं। बाबा भोलेनाथ हम लोगों की यात्रा सुखद करे। हर हर महादेव।
नाश्ता पानी करके हम सब आगे बढ़ने के लिए बहुत उत्सुकता से अपनी गाड़ियों में बैठ जाते हैं।
ग्यारह बज गए हैं जी और इस समय हम निकल रहे हैं धारचूला से गूंजी की ओर।
हर सफ़र का एक क्लाइमैक्स तो ज़रूर होता है और हमारे सफ़र का क्लाइमैक्स कुछ ही देर में होने वाला था, जिसका हमें बिल्कुल भी अंदाज़ा नहीं था।
धारचूला से आगे आए हैं, ये है जगह दो बाट। यहाँ पे हुआ है जी लैंडस्लाइड। कल रात को भीषण बारिश हुई जिसके कारण यहाँ पे लैंडस्लाइड हो गई है और हमें रुकना पड़ रहा है यहाँ पे। देख सकते हैं जी पहाड़ी नीचे आ गया पूरा। और ये छोटे छोटे चैलेंजेस है जो कि हमें अपनी यात्रा के दौरान देखने को मिल सकते हैं। और सारे टूरिस्ट, सारे यात्री यहाँ पे वेट करते हुए जी कि रास्ता जल्दी से खुल जाए। गूंजी पहुँचने से पहले बूदी विलेज आएगा जहाँ पर आज हम अपना डिनर करेंगे। अंधेरा होते ही जी पहाड़ों के जो रास्ते होते हैं थोड़े से चैलेंजिंग ज़रूर हो जाते हैं। हालांकि हमारे साथ प्रॉपर ट्रेंड ड्राइवर्स चल रहे हैं, इसलिए रात का सफ़र भी हम आराम से कर पा रहे हैं। देख सकते हैं जी दोस्तों, फाइनली हम इस समय बूधी गांव में पहुंच गए हैं। यहाँ पे अपना डिनर करते हैं और फिर आगे के लिए प्रस्थान करेंगे। हर हर महादेव। तो फाइनली रात के ग्यारह बजे जी इस समय हम पहुंच गए नपलचू में।
यह हमारा आज का स्टे, देख सकते हैं जी मल्टीपल शेयरिंग में है। होम स्टे जी काफ़ी कम्फी है और साथ ही साथ चाय आ गई है। धन्यवाद। चाय आती हुई जी इस ठंडे मौसम में चाय का आनंद लेते हैं और अब आपसे मॉर्निंग में कनेक्ट करते हैं। शुभ रात्रि। सुप्रभात जी दोस्तों, वेरी गुड मॉर्निंग, हर हर महादेव। सुबह के छः बज गए हैं जी। थोड़ा सा दृश्य देख सकते हैं आप, घाटी में बादल छाए हुए हैं सारी जगह पे। और साथ ही साथ आज हम प्रस्थान करेंगे ओम पर्वत के लिए। उम्मीद यही कर रहे हैं कि मौसम खुल जाए। थोड़ा सा देख सकते हैं आप क्लाउडी हुआ पड़ा है, कल रात से ही बहुत तेज़ बारिश हो रही है और अगर मौसम हमें खुला मिल जाता है तो बहुत ही अच्छे दर्शन होने वाले हैं ओम पर्वत पे।
अगली सुबह रोशनी के साथ साथ नई चुनौती भी लेकर आती है, जो कि है घने बादल।
नहा धो लिए हैं जी, अभी हमारे यहाँ पे ब्रेकफास्ट चलने वाला है और फिर हमारा पूरा ग्रुप ओम पर्वत की ओर प्रस्थान करेगा जी। मौसम थोड़ा सा अच्छा हो गया है, बादल हल्के हल्के छटने शुरू हो गए हैं। आशा पूरी है कि ओम पर्वत के दर्शन हो जाएंगे और साथ ही साथ जो हमारा लंच होने वाला है वो ओम पर्वत के पास ही होगा, जहाँ पे हमने दर्शन करने हैं वहीं पे सारा अरेंजमेंट हुआ पड़ा है। तो हमारे पास थोड़ा सा एक्स्ट्रा टाइम होगा कि वहाँ दर्शन करने के लिए, क्योंकि अदरवाइज़ ऐसा होता है कि वहाँ पर जाके दर्शन करके वापस आना पड़ता है अपने होम स्टेज वगैरह में। बट हमारा जो लंच है वो वहीं पर होगा, तो हमारे पास थोड़ा सा बेनिफिट होगा इसके लिए। और कल साथ ही साथ हम नपलचू पहुंच गए थे, वो रास्ता भी हमने कवर किया। यहाँ से टोटली मेरे हिसाब से डेढ़ घंटा लगेगा कुल हमें ओम पर्वत तक पहुंचने के लिए। और आशा यही करेंगे कि भोले बाबा आ, अपनी कृपा बनाए रखें और हमें अद्भुत दर्शन करवा दें।
फाइनली जी तैयारी हो गई है नपलचू से ओम पर्वत की ओर। हर हर महादेव। आगे बढ़ते बढ़ते जी इस समय हम पहुंच गए जी नाभि ढांग में। नाभि ढांग जी एक पर्वत है जहाँ पे माता पार्वती की नाभि है, मान्यता ऐसी। और साथ ही साथ यहाँ से मेरे एकदम बिल्कुल सामने ओम पर्वत, जो कि फ़िलहाल के लिए बादलों के पीछे ढका हुआ है, बट कोई बात नहीं, बाबा दर्शन ज़रूर देंगे। और साथ ही साथ जो मैं नाभि ढांग बोल रहा हूँ वो जी ये पर्वत है एकदम साक्षात मेरे पीछे। और नाभि ढांग का मतलब है जी माता पार्वती की नाभि, और ढांग का मतलब होता है पर्वत। तो ये है जी नाभि ढांग। और इस समय हम पहुँच गए हैं नाभि ढांग में। यहीं पे हमारा लंच होगा और कुछ चार पाँच घंटे का समय रहेगा हमारे पास, तो वेट करेंगे ओम पर्वत के दर्शनों के लिए। आगे बढ़ते हैं और वीडियो में अंत तक बने रहिए। कमेंट सेक्शन में लिख दीजिए ओम नमः शिवाय, हर हर महादेव।
दोस्तों, नाभि ढांग ओम पर्वत के लिए लास्ट व्यू पॉइंट है जहां से आपको दर्शन होते हैं और इसके आगे जाना वर्जित है जी, क्योंकि थोड़ी ही दूर पर बॉर्डर एरिया पड़ता है।
ये है जी पर्वत जिसे माता पार्वती की नाभि बोला जाता है और इसी से इस जगह का नाम पड़ा है जी नाभि ढांग। वो सामने है जी ओम पर्वत। फिलहाल के लिए कैंप की तरफ मूव करवाया जा रहा है क्योंकि वहाँ पे जाके थोड़ा बहुत गर्म पानी पियेंगे और जिन जिन का ऑक्सीजन लेवल थोड़ा सा डाउन हुआ है उनको थोड़ा सा ट्रीटमेंट देंगे। सामने देख सकते हैं जी, सामने प्रॉपर टेंट सिटी, यहीं पे हमारा लंच होगा और यहाँ पे हम वेट करेंगे। वो हल्का हल्का क्लियर होना शुरू हुआ है वहाँ पे, जहाँ पे ओम कंप्लीट होता है ना, वो रिज तो दिख रहा है अभी भी। और अपना वेट करेंगे यहाँ पे आराम से दर्शन करने के लिए। कुछ ऐसा दृश्य है यहाँ पे।
ये जो आप ऊपर से रास्ता देख रहे हैं जी, ये रास्ता सीधा जा रहा है ओल्ड लिपुलेख पास की ओर, लिपुलेख दर्रा जिसे बोला जाता है। बताया जा रहा है कि वहाँ से होते हैं जी कैलाश मानसरोवर के दर्शन। रोड तो अभी अंडर कंस्ट्रक्शन है, लेकिन बताया जा रहा है कि अगले साल तक इस रोड को खोल दिया जाएगा।
ये सारे कैंप्स, किसी में भी हम रुक सकते हैं आराम से। और साथ ही साथ है हमारे साथ कैंप इंचार्ज है। हेलो सर, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय। कैंप इंचार्ज हमारे साथ। और ये सारे कैंप्स, यहीं पे थोड़ी देर बाद हमारी हवन पूजा होगी, हवन करेंगे यहाँ पे और बाबा से प्रार्थना करेंगे कि जल्दी से जल्दी दर्शन दे। हर हर महादेव। और साथ ही साथ यहाँ पे ये जो कैंप्स है हमारे, इनमें प्रॉपर रुकने की सुविधा भी है अगर कोई रुकना चाहे। फिलहाल हमारे ग्रुप में से किसी का प्लान भी नहीं है, और अगर कोई नेचुरल कैजुअलिटी होती है, कोई डिज़ास्टर होता है नेचुरल, तो भी प्रॉपर रुकने की यहाँ पे सुविधा है, खाने पीने की सुविधा है प्रॉपर। और देख सकते हैं जी बहुत अच्छे कैंप्स बोल सकते हो इसे या डोम्स बोल सकते हो, बहुत ही बढ़िया है। साक्षात ओम पर्वत के सामने इस समय हम बैठे हैं जी और दर्शन हो रहे हैं, धीरे धीरे बादल छट रहे हैं जी, देख पा रहे होंगे आप सभी। दर्शन अभी तक क्लियरली नहीं हुए हैं, आधा ओम पर्वत तो हमें दिख चुका है, पर अब हम अपना हवन पूजन प्रारंभ करने वाले हैं कुछ ही देर में, ताकि भोले बाबा का आवाहन करेंगे ताकि हमें जल्दी से जल्दी अच्छे से दर्शन हो पाए।
मंगलम भगवान शंभो मंगलम वृषध्वज मंगलम पार्वतीनाथ मंगलाय तनोहरः। ॐ अपवित्रः पवित्रो वा सर्वावस्थांगतोऽपि वा यस्मरेत् पुंडरीकाक्षं सबाह्याभ्यन्तरशुचि पुंडरीकाक्ष पुनातु पुंडरीकाक्ष पुनातु पुनातु पुंडरीकाक्षः।
शर्मा जी कैसा रहा एक्सपीरियंस?
भोले बाबा की बड़ी असीम कृपा है, बहुत ही अच्छा लगा, हृदय खुश हो गया।
हर हर
महादेव।
दाल, राइस,
क्या है? सब्जी दाल राइस और
सब्जी एंड चपाती। नाइस। हमारा लंच जो है वो नाभि ढांग में लंच है हमारा, और बिल्कुल जस्ट ओम पर्वत के सामने है। ये बहुत ही अच्छा लगा हमें कि हम यहाँ पे बैठ के लंच कर रहे हैं और हमें साक्षात दर्शन हो रहे हैं जी ओम पर्वत के, और काफ़ी अद्भुत एक्सपीरियंस रहा, दर्शन इतने अच्छे हुए हैं, काफ़ी अलौकिक अनुभव रहा। हर हर महादेव। अब अपना लंच एंजॉय करके हम वापस प्रस्थान करेंगे जी, और वापस जाते हुए हम वेद व्यास गुफा और साथ ही साथ काली माता मंदिर जहाँ से काली नदी जी का उद्गम होता है वहाँ पे दर्शन करने जाएंगे। हर हर महादेव। और आपको बता दूं आदि कैलाश और ओम पर्वत जिस वैली में सिचुएटेड है उसे व्यास वैली कहा जाता है। तो जी दोस्तों सामने आप शेषनाग पर्वत के दर्शन कर सकते हैं, और मान्यता है कि अगर शेषनाग पर्वत के दर्शन होते हैं तो ओम पर्वत भी स्पष्ट दिखना शुरू हो जाता है।
ये आप जो देख रहे हैं ये शालिग्राम पत्थर है और जैसा कि आप लोग कथाओं में सुने होंगे कि वृंदा के श्राप से भगवान विष्णु पत्थर स्वरूप में विराजमान हो गए थे, वहीं शालिग्राम नाम से प्रचलित है, विख्यात है।
आगे बढ़ते बढ़ते जी इस समय हम पहुंच गए काला पानी में, और काला पानी के जस्ट सामने आपको वेद व्यास जी की गुफा के दर्शन होते हैं जी। आपको दिखाते हैं गुफा, अभी ये है जी गुफा, आप देख पा रहे होंगे।
वेद व्यास जी की ये गुफा है जिसके आप दर्शन कर सकते हैं।
काली माता मंदिर के एकदम सामने वाली पहाड़ी के उच्च शिखर पर है श्री वेदव्यास जी की पवित्र गुफा, जहां तक पहुंचने का कोई भी रास्ता नहीं है। इस गुफा के बारे में मान्यता है कि इसी गुफा में बैठकर महर्षि वेदव्यास जी ने वर्षों तक तपस्या की थी।
कल हम बढ़ेंगे आदि Kailash के लिए और साथ ही साथ सुबह से निकले हुए हैं। दर्शन काफ़ी बढ़िया रहे ओम पर्वत पे, हवन पूजन किया वो काफ़ी अच्छा रहा और साथ ही साथ जी आ, काला पानी में आ, काली नदी का उद्गम स्थल भी देख लिया और यह सारी व्यास वैली बहुत ज़्यादा खूबसूरत है और इस पर्वत पे है जो सामने वेद व्यास जी की गुफा। और जी अब हम जा रहे हैं नपलचू में, जहाँ पे हमारा होम स्टे है। वेरी गुड इवनिंग जी। लास्ट अपडेट आपको दिया था जब हम काला पानी में थे। अभी जी शाम हो गई है, डिनर हमारा लग चुका है और साथ ही साथ बोनफायर भी स्टार्टेड है। इधर है हमारे त्रिपाठी जी, इधर है हमारे अश्विनी दा और उधर है हमारे टीम लीडर जी। बोनफायर चल रहा है, डिनर भी लग गया है। ओम पर्वत के दर्शन हुए, काफ़ी सौभाग्यशाली अपने आप को मानते हैं जी। पहले तो जैसे बादल छाए हुए थे, बट जैसे जैसे हमारा यज्ञ चला, हवन चला, पूजन चला, उसके बाद अपने आप दर्शन हो गए ओम पर्वत के।
ये बाबा की कृपा है कि हम लोग को इतने अच्छे से दर्शन दिए। जब तक हम लोग वहाँ पर थे तब तक ये दर्शन देते रहे बाबा, और ये असीम कृपा है उनकी। और आशा करते हैं कि हम लोग की अगली यात्रा भी सुखद मंगलमय हो और बाबा की ऐसी कृपा बनी रहे
बनी रहे। कल हम निकल रहे हैं जी आदि
आदि Kailash के लिए, और बहुत ही उत्साह के साथ हम लोग अंदर इतनी प्रसन्नता से तैयार हैं कि कल पुनः बाबा के दर्शन करेंगे और पूजन अर्चन भी करेंगे।
हर हर महादेव जी। दोस्तों नमस्कार, सुप्रभात। नए दिन की शुरुआत हो गई है जी और आज हम मूव करेंगे नपलचू से जोलिंगकोंग के लिए श्री आदि Kailash जी के दर्शनों हेतु।
नाश्ता पानी करके हम अपना सफ़र आज के लिए शुरू करते हैं आदि Kailash के लिए। दोस्तों आदि Kailash तक जाने के लिए आपको सबसे पहले जोलिंगकोंग पहुंचना पड़ता है जी, जो कि आदि कैलाश यात्रा का बेस कैंप है। अभी हम अपने नपलचू होम स्टे से जोलिंगकोंग की तरफ जा रहे हैं। आदि कैलाश यात्रा के रास्ते खतरनाक होने के साथ साथ खूबसूरत भी बहुत है। दृश्य आप देख सकते हैं, घाटी का दृश्य बहुत ही ज़्यादा खूबसूरत दिखाई दे रहा है यहाँ से। इस बार एक चीज़ तो बहुत अच्छी हुई है कि आदि Kailash जी की यात्रा के लिए आपको काफ़ी हद तक रास्ते नए दिखाई देंगे।
अपनी पहली लोकेशन पे पहुंच गए हैं, आप सामने देख पा रहे होंगे जी।
एकदम सामने आप पांडव किला देख सकते हैं, जो कि आज के समय में काफ़ी ध्वस्त हो चुका है, केवल कुछ ही अवशेष बाकी हैं। और साथ ही साथ इसके बाईं तरफ आप कुटी गांव देख सकते हैं, जिसका नाम पांडवों की माताश्री के नाम कुंती पर पड़ा है। कुटी गांव से आगे चलकर आपको ब्रह्मा पर्वत के दर्शन होते हैं। मानो एक बार को तो ऐसा एहसास होता है कि जैसे आपने स्वयं आदि Kailash जी के दर्शन कर लिए हों। प्रकृति का सौंदर्य निहारते हुए और अपने परमिट चेक करवाते हुए हम पहुंच जाते हैं जोलिंगकोंग बेस कैंप में।
देखिए जी सामने हमारा जोलिंगकोंग बेस कैंप, जहां पर हम पहुंचने वाले हैं। जोलिंगकोंग पहुंच गए हैं तकरीबन दो घंटे की ड्राइव के बाद। अपने कैंप्स में जा रहे हैं जी अभी के लिए। चाय वाय बनी हुई है हमारी और आज का हमारा लंच भी यहीं पे होगा आदि Kailash के पास। भोले बाबा का आशीर्वाद है साथ में, दर्शन ज़रूर होंगे। और अगर मौसम थोड़ा सा ठीक ठाक बना रहा तो पार्वती सरोवर में डुबकी भी लगाई जाएगी। हर हर महादेव। जस्ट पाँच मिनट का वेट है और उसके बाद हम सीधा पार्वती सरोवर की ओर प्रस्थान करेंगे। तो वीडियो को अंत तक ज़रूर देखते रहिए। अब हम आपको दर्शन करवाने वाले हैं श्री आदि Kailash के।
पार्वती पतये।
हर हर महादेव शंभू। यात्रा शुरू होती हुई जी। आपको एक और चीज़ इन्फॉर्म करना चाहूँगा दोस्तों, ये एक ट्रायंगल है, जोलिंगकोंग से पार्वती सरोवर, पार्वती सरोवर से गौरीकुंड और गौरीकुंड से वापस जोलिंगकोंग। अगर आप पूरा ये कंप्लीट करना चाहते हो आप एज I से ट्रायंगल कंप्लीट कर सकते हो। और अगर यात्रा में आपको थोड़ा सा भी डिस्कम्फर्ट फील होता है आप उसी समय रिटर्न आ जाएं, आगे ना बढ़िए, क्योंकि आगे गौरीकुंड की जो मैं चढ़ाई देख पा रहा हूँ वो प्रॉपर पचहत्तर डिग्री का पैच दिख रहा है। यहाँ से थोड़ा सा इधर से जाएंगे हम। जोलिंगकोंग से पार्वती सरोवर तक आपको तकरीबन तीन किलोमीटर का सफ़र तय करना होता है, जिसमें आपको शुरुआत में तो खड़ी चढ़ाई पार करनी पड़ती है, लेकिन एक तिहाई हिस्सा पार करने के बाद आपको सपाट मैदान मिल जाता है, जहां से आप धीरे धीरे चलकर पहुंच जाते हैं जी पार्वती सरोवर तक।
इस साइड है आदि Kailash, जो आपको धारा आती हुई दिख रही है ना, वो आती है गौरीकुंड से, ठीक है। इसके आप ठीक ऊपर देखोगे अपनी पीछे की तरफ तो वहां दिखती है पार्वती मुकुट, अभी ढका हुआ है, हल्का हल्का दिखाई दे रहा होगा आपको, ठीक है।
जी।
और अपने राइट साइड देखेंगे तो पांडव पर्वत दिखते हैं जो अभी बादलों से ढके हुए हैं। क्लियर?
क्लियर।
थोड़ा मौसम क्लियर होगा तो दर्शन होंगे।
We are above fourteen thousand five hundred feets और अगर बाय चांस हम गौरीकुंड के लिए निकलते हैं तो हाइट हमारा और गेन होगा। थोड़ा सा पैच आया जी डाउन the हिल जाने वाला, वहाँ से ऊपर जाएंगे और इस पर्वत के पीछे है पार्वती सरोवर। ये यात्रा का जो सर्किट है, ट्रायंगल जो मैंने आपको बताया था, अप्रोक्सीमेटली सेवन किलोमीटर्स का है। तो ऑलमोस्ट आधे घंटे के ट्रैक के बाद इस समय हम पहुंचने वाले हैं पार्वती सरोवर के पास। यहाँ से गौरीकुंड अभी ऊपर है। आदि Kailash धाम में आप सभी का हार्दिक स्वागत है। नमः शिवाय।
ओम नमः शिवाय।
प्रस्थान करते हैं जी। वो आप सभी देख पा रहे होंगे सामने है जी माता पार्वती और शिव जी का मंदिर। चलिए जी आगे बढ़ते हैं।
सामने है जी मतलब पार्वती और शिव जी का मंदिर, और इस साइड है पार्वती सरोवर। गौरी शंकर की जय। अगर बाबा की इच्छा रही, बाबा की आज्ञा हुई तो पार्वती सरोवर में स्नान ज़रूर किया जाएगा। ये है जी पार्वती सरोवर। हमारे साथ कुछ श्रद्धालु आए हैं जो कि यहाँ पे स्नान लेंगे, बाकी सब सभी श्रद्धालु पीछे ही रुके हैं, मंदिर जाने लगे हैं। हम स्नान करके आगे बढ़ेंगे।
स्नान करते समय आप अपनी तबीयत और मौसम को मद्देनज़र ज़रूर रखिए। अगर आपकी तबीयत और मौसम एकदम अच्छे तरीके से आपके हक में है, आप तभी स्नान कीजिए। अदरवाइज़ आप अपने ग्रुप लीडर से गाइडेंस ले सकते हैं, उनके साथ कोऑर्डिनेशन कर सकते हैं, वो आपको गाइड करेंगे, या फिर आप जल भरकर अपने घर पे भी आराम से लेकर आ सकते हैं।
ओम गंगे नर्मदे जटाशंकरी पार्वती पते, हर हर महादेव शंभू।
नहीं खड़े होना है
सर यहाँ तो नहीं होगा, आगे वहाँ बीच में होगा सर।
सिर में। चल तो रहा था कि।
शंभू शंकर, हरिओम शिवम। फाइनली जी भक्तों स्नान कर लिया जी, बहुत ही अद्भुत एक्सपीरियंस रहा, काफ़ी अच्छा लग रहा है। अभी जा रहे हैं शिव पार्वती मंदिर में ब्लेसिंग्स लेने के लिए, आशीर्वाद लेने के लिए, और वहाँ पे हवन पूजन शुरू हो गया होगा तो उसे भी जाकर अटेंड करते हैं। साथ ही साथ फिर आगे बढ़ेंगे गौरीकुंड के लिए। हर हर महादेव।
पृथ्वी पर पर्वतों की महिमा अतुलनीय है। पंच कैलाशों में से एक श्री आदि कैलाश की बहुत मान्यता है। करीब छह हज़ार मीटर की ऊंचाई पर मौजूद आदि कैलाश को छोटा कैलाश भी कहा जाता है। आदि कैलाश को भी Kailash जी का दर्जा ही प्राप्त है। इसे पंच कैलाश में से एक माना जाता है। मान्यताओं के अनुसार भोलेनाथ जब माता पार्वती को ब्याहने के लिए जा रहे थे तो इसी स्थान पर उन्होंने अपना पड़ाव डाला था। कैलाश मानसरोवर यात्रा के बाद आदि कैलाश यात्रा को सबसे पवित्र माना जाता है। भारत में आस्था एक बड़ी भावना है। कई धर्म और उनसे जुड़े अनगिनत धर्मस्थल जो ना सिर्फ इतिहास को अपने अंदर समेटे हैं बल्कि जिनकी मान्यता लाखों करोड़ों लोगों के जीवन पथ दिखाती है। रहस्यों से भरे कुछ जगह ऐसी भी है जहां जा तो सकते हैं लेकिन वहां पर यात्रा करना हर किसी के बस के बात नहीं। ऐसी ही एक रोमांच और चुनौतियों से भरपूर यात्रा है श्री आदि कैलाश जी की। इस यात्रा में चुनौतियां भी हैं, रोमांच भी है और साथ ही साथ बेहद खूबसूरत दृश्य भी है। उत्तराखंड में मौजूद आदि कैलाश पर्वत तिब्बत के कैलाश मानसरोवर जितना ही खूबसूरत और प्राकृतिक दृश्यों के बीच में मौजूद है।
पूजा अर्चना हो गई है जी, बहुत अच्छा लगा। जस्ट पाँच सात मिनट में हम गौरीकुंड के लिए प्रस्थान कर रहे हैं। उससे पहले थोड़ा समय बैठ के यहाँ पे मेडिटेशन करेंगे, ध्यान लगाएंगे और फिर बढ़ते हैं गौरीकुंड की ओर। और समय की अगर बात करूँ तो बारह बज गए हैं। और यार तो पूजा अर्चना हुई है, दर्शन हुए हैं Kailash के, अद्भुत एक्सपीरियंस है, can not even express. Har Har Mahadev, जय शंभू, शंभू शंकर।
भोलेनाथ के जी साक्षात दर्शन हो रहे हैं जी मेरे को तो आदि Kailash पर्वत पे। हर हर महादेव, हर हर महादेव, गूज़बम्प्स आ रहे हैं जी। गौरीकुंड के लिए प्रस्थान करते हुए जी बाबा ने बहुत पवित्र दर्शन दे दिया जी। देख सकते हैं जी Kailash पर्वत एकदम अच्छे से दिखाई दे रहा है। महादेव महादेव। और दोस्तों देख सकते हैं यहाँ से थोड़ा सा हमने नीचे जाना है, सामने है जी भीम की खेती, वही भीम भीमसेन पांच पांडवों में से एक। देखिए जी इस साइड है सारी भीम की खेती है जी। ये ये भी हमारी आइटनरी में एक पॉइंट है। भीम की खेती से हम ऐसे नीचे से जाएंगे, यहाँ से बंकर के पास से चढ़ेंगे ऊपर, ऊपर से जाएंगे उधर गौरीकुंड के लिए। हर हर महादेव। ये है जी पार्वती मुकुट, पार्वती मैया का मुकुट बोला जाता है इसे। हर हर महादेव, जय गौरा मैया। और अगर देखेंगे साथ ही साथ आपको पांच पांडव के भी दर्शन हो रहे होंगे। हल्के हल्के चोटी पर बादल जरूर छाए हैं, बट यहाँ से पीक्स दिख रही हैं, पर्वत दिख रहे हैं, दर्शन हो रहे हैं।
आगे बढ़ते हुए एक पल तो ऐसा आता है जहां पर मैं गिरकर चोटिल हो जाता हूं, लेकिन मानो एहसास इस चीज़ का हो रहा था जैसे बाबा ने कोई बड़ा संकट छोटे में ही हर लिया हो। यहाँ की मनमोहक खूबसूरती हर थकान को दूर कर देती है। बर्फ से ढके पहाड़, बुग्याल और रंगों से भरे हुए फूल मन को खुश कर देते हैं।
ओ भाई रास्ता देखो।
आदि Kailash के दर्शन से भक्तों को आत्मिक शांति और महादेव का आशीर्वाद प्राप्त होता है। यहाँ से हमारी आस्था और मजबूत होती है और हम बढ़ते हैं आगे की तरफ। आदि Kailash की पवित्रता हमें ध्यान और साधना के लिए प्रेरित करती है। हम यहाँ कुछ समय ध्यान में बिताते हैं, जिससे हमारे मन को शांति और स्थिरता मिलती है। ये अनुभव हमें ये एहसास दिलाता है कि आध्यात्मिकता का ये सफ़र कितना महत्वपूर्ण है।
गौरीकुंड पहुंचने की जी खुशी तो बहुत है, हल्का सा भावुक होते हुए इस साइड है जी गौरीकुंड, और ऐसा प्रतीत हो रहा है कि साक्षात यहाँ पर भोलेनाथ और माता पार्वती विराजमान है। हर हर महादेव, हर हर शंभू। दर्शन कीजिए जी पवित्र गौरीकुंड के। देख सकते हैं जी गौरीकुंड एकदम Kailash पर्वत की जड़ में स्थापित है, बसा हुआ है। नमः शिवाय नमः शिवाय शंभू शंकर। बाबा का आशीर्वाद लेते हैं, गौरीकुंड से जल भरते हैं और फिर थोड़ा सा यहाँ पे मेडिटेशन करने के बाद, ध्यान करने के बाद हम वापस जोलिंगकोंग के लिए निकल जाएंगे, क्योंकि दोपहर के दो बज गए हैं और हमें नीचे निकलते निकलते ही तीन बजने वाले हैं।
आदि Kailash पहुंचने पर हम यज्ञ और पूजा करते हैं। ये हमारे लिए केवल एक धार्मिक कर्तव्य ही नहीं, बल्कि हमारे मन की श्रद्धा का भी प्रतीक है। पंच कैलाश यात्रा का अंतिम और सबसे पवित्र स्थान है कैलाश मानसरोवर।
आज है डे वन हमारी कैलाश मानसरोवर यात्रा का। कुछ ही देर में हम अपने सफर का पहला पड़ाव शुरू करेंगे। हम निकलेंगे लखनऊ से नेपाल की तरफ। ब्रेकफास्ट हमारा लग गया है, जल्दी से चलकर अपना ब्रेकफास्ट ग्रहण करते हैं एंड आफ्टरवर्ड्स अपना आज का सफर शुरू करेंगे नेपाल की ओर। तो आप सब वीडियो में अंत तक बने रहें ताकि आपको सारी जानकारी मिल पाए इस कैलाश मानसरोवर यात्रा के बारे में। हर हर महादेव।
सुबह होते ही सभी यात्रियों ने जलपान ग्रहण किया और गाड़ियों में बैठकर रवाना होने लगे नेपाल की तरफ।
नमः पार्वती पते हर हर महादेव। देख सकते हैं जी, भोले के भक्त भोले के रंग में रंग चुके हैं और अपना आज का सफर शुरू करने वाले हैं।
शुभकामनाएं देंगे कि बाबा इस वर्ष हमें महाशिवरात्रि के पावन शुभ अवसर पर दर्शन देने वाले हैं और हम लोग कृतार्थ होंगे जाकर बस उनके दर्शन मात्र करने मात्र से ही। तो हम लोग बहुत प्रसन्नता पूर्वक और उत्साह के साथ में हम लोग बाबा के दर्शन करने के लिए आज लखनऊ से निकल चुके हैं, जो कि नेपालगंज के लिए। तो इसी के साथ बाबा सभी पर अपनी कृपा बनाए रखें। हर हर महा।
हर हर महादेव।
लखनऊ से नेपालगंज तक का ये सफ़र लगभग दो सौ किलोमीटर का होगा, जिसे हम कुल पाँच घंटे में पूर्ण करेंगे।
इस समय हम नेपाल एंटर करने वाले हैं। यहाँ पर हमारा हमारी गाड़ी का भंसार बनेगा और चेकिंग वगैरह होगी। जल्दी से चेकिंग वगैरह करवाते हैं एंड आफ्टर that आपसे कनेक्ट करते हैं। चेकिंग करवा ली है, बॉर्डर क्रॉस हो गया है और अपना सारा लगेज दोबारा से गाड़ी में रखा जा रहा है। देख सकते हैं यहाँ पे ये एक थोड़ी सी जद्दोजहद रहती है कि आपको सारा लगेज दोबारा से निकाल कर दोबारा से सारा लगेज एडजस्ट करना पड़ता है। अगर तो आप कुछ घंटे के लिए जस्ट आ रहे हैं नेपाल में तो आपको भंसार बनवाना पड़ता है, ये फ्री ऑफ कॉस्ट रहता है। अगर जैसे आप अपनी गाड़ी लेकर आगे जाना चाहते हो, कहीं काठमांडू जाना चाहते हो, पशुपतिनाथ जी के दर्शन करने जाना चाहते हो, तो आपको यहाँ पर आर टी ओ की फ़ीस भी देनी पड़ती है और गाड़ी का जो पर डे का कॉस्ट रहता है परमिट का वो सिक्स हंड्रेड रहता है, आर टी ओ का अलग से रहता है। तो ये चीज़ें थोड़ा सा माइंड में रखिएगा।
नेपाल पहुंचते ही कुछ किलोमीटर बाद हमें दिखाई देता है हमारा लग्जूरियस सिद्धार्थ होटल।
अपनी आज की लोकेशन में पहुंच गए हैं नेपालगंज में होटल सिद्धार्था। देख सकते हैं जी आप सभी। यहाँ पर कुछ ही देर में हम अपना लंच करेंगे एंड आफ्टरवर्ड्स जैसे ही सारे यात्रीगण यहाँ पर पहुंच जाएंगे नेपालगंज में इस होटल में, फिर हम सारे प्रस्थान करेंगे बागेश्वरी देवी मंदिर में, पूजा अर्चना करेंगे। वहाँ पर जाकर हमारा हवन पूजन होगा और दर्शन करेंगे। बागेश्वरी देवी एक शक्तिपीठ है, तो बस शक्तिपीठ के भी दर्शन होने वाले हैं हमारे इस कैलाश मानसरोवर की यात्रा में। ये है जी आज की प्रॉपर्टी जहाँ हम स्टे करने वाले हैं होटल सिद्धार्था में नेपालगंज में। तो चलिए जल्दी से अंदर चलते हैं।
होटल में पहुंचते ही सभी यात्रियों का स्वागत तिलक लगाकर और असली रुद्राक्ष की माला देकर किया गया।
This is our room. देख सकते हैं जी बहुत ही बढ़िया रूम है जो कि हमें यहाँ पर सिद्धार्था होटल में मिला है। शेयरिंग बेसिस पर मिला है जी, एज की मैं सोलो ट्रैवल कर रहा हूँ, आप सभी को पता होगा। और साथ में यहाँ पर बालकनी व्यू भी बहुत अच्छा है, सामने आपको स्विमिंग पूल देखने को मिल जाएगा। और ये है कुछ शानदार प्रॉपर्टी नेपालगंज में। वॉशरूम भी बहुत अच्छा है, नीट एंड क्लीन है washroom. And here is your host and दोस्त सचिन शर्मा। तो गाइस चेक इन हो गया हमारा, बहुत ही अच्छा रूम मिला है। एंड अब हम मूव कर रहे हैं जी लंच करने के लिए। जल्दी से लंच करते हैं, फिर इवनिंग में हमने जाना है बागेश्वरी टेम्पल में दर्शन करने के लिए देवी माँ के, माँ जगदम्बा के। चलिए जल्दी से लंच करते हैं। तो ये दोस्तों खाना ग्रहण करने आ गए हैं जी, देख सकते हैं। शाम हो गई है जी और इस समय हम सब बढ़ रहे हैं माँ बागेश्वरी देवी जी के दर्शन करने के लिए। होटल से अभी के लिए एक तो ये बस जा रही है, एक ये छोटी गाड़ी जा रही है। सबसे पहले ये गाड़ी यात्रियों को लेकर जाएगी आगे और वहीं पर जाकर हवन पूजा करवाई जाएगी।
शाम होते ही सभी यात्री गाड़ियों में बैठकर चल पड़ते हैं बागेश्वरी मंदिर की तरफ।
पहुंच गए हैं जी देवी बागेश्वरी जी के इस अद्भुत और पवित्र मंदिर में। चलिए अब आपको इस जगह की महत्वता के बारे में बताते हैं।
पुंडरीकाक्ष पुनात पुंडरीकाक्ष पुनात पुनात पुंडरीकाक्षः। सो वैष्णव्यौ सवितुर्वः प्रसव उत्पुनाम छिद्रेण पवित्रेण सूर्यस्य रश्मिभिः तस्य ते पवित्रं।
पूर्णा पुनरापता वसनेव क्रीडावः इखमूर्जगु शतक्रतो स्वाहा।
कहते हैं कि शिव को प्राप्त करने के लिए शक्ति की आराधना ज़रूरी है, अतः इसी कारण हम बागेश्वरी मंदिर में पूजन अर्चन करके बाबा से मिलने की शक्ति माता से प्राप्त किए। कहते हैं कि बागेश्वरी मंदिर में कोई भी मंत्र का उच्चारण करने या जप करने से ही वह मंत्र तुरंत सिद्ध हो जाता है एवं वाणी से संबंधित कोई भी दोष हो वह स्वतः ही समाप्त हो जाता है।
जी की कृपा से हमारा ये जो हवन पूजन है, हवन यज्ञ है, ये संपन्न हो चुका है। यहाँ का जो दृश्य था, माता रानी के हमने श्री चरणों में प्रार्थना की, माँ आदिशक्ति माँ जगदम्बा, इनकी उपासना की आवाहन किया। कल स्वयं शिव जी के भी दर्शन हो जाएं। जय माता दी। अभी के लिए हम आगे बढ़ रहे हैं अपने होटल की तरफ, वहाँ पर जाकर डिनर करेंगे और होगा हमारा ब्रीफिंग सेशन। ब्रीफिंग सेशन में बताया जाएगा कि मॉर्निंग में जो फ्लाइट्स जा रही हैं, कौन मेंबर कौन सी फ्लाइट में जाएगा, ये सारी इन्फॉर्मेशन हमें वहाँ पे दी जाएगी।
बागेश्वरी मंदिर से अब समय है होटल की ओर वापस जाने का, जहां पर जाकर हमारा ब्रीफिंग सेशन शुरू होगा।
ओम नमः शिवाय। गए थे आदि Kailash ओम पर्वत की यात्रा पर और बाबा भोलेनाथ ने इतनी अच्छी कृपा बनाकर रखी कि आदि Kailash के भी हमें साक्षात दर्शन हुए और ओम पर्वत के भी साक्षात दर्शन हुए।
ब्रीफिंग सेशन में हमें Kailash के बारे में पंडित जी के द्वारा कुछ तथ्य बताए जाते हैं और हमें अगले दिन की भी सारी प्लानिंग बताई जाती है।
हम लोग यात्रा के लिए निकले हैं, तो आप लोगों के मन में कभी तो जीवन में ये प्रश्न आया होगा कि हम लोग तीर्थ यात्रा क्यों करते हैं। कभी तो सोचे होंगे, कोई बता सकता है क्यों करते हैं? कोई है? बताइए।
अपने पापों को कम करने के लिए और भगवान के दर्शन करने के लिए।
ठीक है, जी बिल्कुल बिल्कुल। हमारे शास्त्रों में लिखा गया है कि तीर्थाभिगमनम पुण्यम यज्ञैरपि विशिष्यते। तीर्थ यात्रा जो होता है अत्यंत ही सत्कर्म होता है, वह यज्ञों से भी बढ़कर होता है। यदि आप अपने घर में यज्ञ नहीं कर पा रहे हैं, बाहर यज्ञ आयोजन नहीं कर पा रहे हैं, उतना सामर्थ्य नहीं है, तो आप किसी भी तीर्थ यात्रा में जा सकते हैं। तीर्थ यात्रा में जाने के लिए आप लोगों को कोई पाबंदी भी नहीं है। यज्ञ इत्यादि में तो करने में बहुत सारे वहाँ पर नियम होता है जो करना पड़ता है। तीर्थ यात्रा तो कहीं भी कर सकते हैं।
ब्रीफिंग सेशन बहुत बढ़िया रहा। अभी के लिए डिनर करने के लिए बढ़ रहे हैं। सुबह के टाइमिंग्स मिल गए, फ्लाइट नंबर्स भी मिल गए, कितने बजे हम निकलेंगे। जस्ट डिनर करते हैं, क्विक डिनर करते हैं और फिर आपसे कनेक्ट करते हैं और आपको सारी डिटेल्स देते हैं। डिनर करने के लिए ऑलरेडी हम हॉल में पहुंच गए हैं। इस समय सारे यात्रीगण यहाँ पर डिनर कर रहे हैं और बीच में हम भी बैठ जाएंगे जी कहीं पे डिनर करने के लिए।
व्यवस्था काफ़ी अच्छी है अगर बात करें।
तो आपको बता दें कि फ़्लाइट्स के बारे में सबको बता दिया गया है और चार फ़्लाइट्स टेक ऑफ करेंगी, दो सेवेंटी सीटर, दो फिफ्टी सीटर, और लगभग हम अट्ठाईस हज़ार फीट की ऊंचाई पर उड़ेंगे और कैलाश मानसरोवर के दर्शन करेंगे साक्षात शिवरात्रि वाले दिन। मेरी है सेकंड फ़्लाइट। सेकंड और फर्स्ट फ़्लाइट एकदम समझ लीजिए दो चार मिनट के गैप पे फ्लाई करेगी। एक छः पंद्रह पे करेगी तो दूसरी समझ लीजिए छः बीस पे करेगी, तो सवा छः के आसपास हमारी भी जो फ़्लाइट है वो टेक ऑफ कर जाएगी। बाकी एक्साइटमेंट बहुत है और शिवरात्रि भी शुरू हो गई है आज आठ तारीख आठ मार्च। बस ये जो एक्साइटमेंट है इसको बनाए रखते हैं और सुबह भगवान शिव के परम पिता परमात्मा के दर्शन के लिए प्रस्थान करते हैं। अभी के लिए आप सबको शुभ रात्रि बोलेंगे और आप सबसे मॉर्निंग में कनेक्ट करते हैं। हर हर महादेव, शुभ रात्रि। नमस्कार जी दोस्तों, वेरी गुड मॉर्निंग, सुप्रभात। सुबह के साढ़े पाँच बज गए हैं and we are all set. Har Har Mahadev. We are all set. जल्दी से जल्दी हमने अभी गाड़ी पकड़ के निकलना है फॉर the airport. वहाँ पे जाके हमें हमारे बोर्डिंग पास मिलेंगे। देख सकते हैं जी यहाँ पर आपको सारी गाड़ियाँ दिखाई दे रही होंगी, सारे यात्री दिखाई दे रहे होंगे जो कि एयरपोर्ट की तरफ बोर्ड कर रहे हैं। हमारे होटल से थ्री किलोमीटर्स दूर है जी एयरपोर्ट और वहाँ पे जाके हमें बोर्डिंग पास दिए जाएंगे। एंड आफ्टर that जो जिनकी सवा छः की फ़्लाइट्स हैं वो टेक ऑफ करेंगे फ़्लाइट्स में बैठकर।
अगली सुबह अपने साथ एक उमंग की लहर लेकर आई। सनातन धर्म में तिलक लगाने का बहुत ज़्यादा महत्व है, इसीलिए एयरपोर्ट जाने से पहले पुजारी जी द्वारा हम सभी यात्रियों को तिलक लगाया गया।
So guys we all are ready. Second batch जाने वाला है सेकंड फ्लाइट के लिए। बस फर्स्ट वाले फ्लाइट के मेंबर्स को छोड़कर आ चुकी है एयरपोर्ट पर। देख सकते हैं जी सामने बस लग गई है। पहले जो मेंबर्स गए हैं सेवेंटी सीटर फ्लाइट में थर्टी फाइव मेंबर्स गए हैं, सबको विंडो सीट मिली है। अब फिफ्टी सीटर फ्लाइट जाने वाली है जिसमें हम पच्चीस मेंबर जाने वाले हैं। चलिए जी, और अब इंतज़ार नहीं हो रहा, जल्दी से विराजमान होते हैं अपनी सीट्स पर और पहुंचते हैं एयरपोर्ट।
एयरपोर्ट पहुंचते ही सभी यात्रियों की आंखों में एक अलग सी चमक थी जो केवल Kailash के दर्शन करना चाहती थी।
नेपालगंज के एयरपोर्ट पर पहुंच गए हैं और हमारे साथ है सारे यात्रीगण। नमः पार्वती पते हर हर महादेव शंभो। हर हर महादेव। बोर्डिंग पास डिस्ट्रीब्यूट किए जा रहे हैं और जैसे ही इनको डिस्ट्रीब्यूशन कंप्लीट होता है फर्स्ट फ्लाइट वालों को, फिर सेकंड फ्लाइट वाले सब लाइन में लगेंगे और अपना बोर्डिंग पास कलेक्ट करेंगे। ये जो आप मेरे हाथ में बोर्डिंग पास देख रहे हैं जी, ये बोर्डिंग पास है कैलाश मानसरोवर जाने के लिए। जी हाँ, शिवरात्रि के इस पावन पर्व पर सुबह सुबह हमें बोर्डिंग पास मिल गया। सेकंड फ्लाइट है हमारी, जो कि हम टेक ऑफ करने वाले हैं कुछ ही देर में और बाबा शिव के साक्षात दर्शन प्राप्त करके आएंगे शिवरात्रि के इस पावन पर्व पर। एयरपोर्ट पर एंट्री हो गई है, कुछ ही देर में अपनी फ्लाइट बोर्ड की जाएगी। फर्स्ट फ्लाइट टेक ऑफ कर चुकी है सक्सेसफुली और देख सकते हैं जी वेदर भी एकदम अच्छे तरीके से खुला हुआ है, तो दर्शन करने के पूरे पूरे चांसेस है। हर हर महादेव, हर हर महादेव, ओम नमः शिवाय। देख सकते हैं जी सभी यात्रीगण विराजमान हो गए हैं अपने अलॉटेड सीट्स पर और जस्ट फ्लाइट टेक ऑफ करने वाली है दर्शनों के लिए। हर हर महादेव, शंभो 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 शंभो, ओम नमः शिवाय। देखिए जी टेक ऑफ करने वाली है फ्लाइट। ओम नमः शिवाय।
Passengers sitting on the right side of the aircraft can now see Mount Kailash and Mansarovar. Thank you.
तो अभी जस्ट अपडेट मिला है कि in few minutes Kailash Mansarovar के दर्शन होंगे। होप्स हमारी हाई है। चलिए जल्दी से आपको दर्शन करवाते हैं और सारी पूजा अर्चना करते हैं हमारे इस चार्टर्ड फ्लाइट में। देखिए जी उत्साह देखिए श्रद्धालुओं का, दर्शन होते हुए, दर्शन होते हुए जी। हर हर महादेव। हाँ जी, राइट राइट राइट। ये सामने मानसरोवर है, सामने देखिए मानसरोवर है। ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, ओम नमः शिवाय, नमः पार्वती पते हरे हरे महादेव।
च नमः शिवाय च शिवतराय च। ॐ त्र्यम्बकं यजामहे सुगन्धिं पुष्टिवर्धनम् उर्वारुकमिव बन्धनात् मृत्योर्मुक्षीयमामृतात्। शाम्ब सदाशिवाय नमः।
दो राउंड के बाद अभी फिर से तीसरा राउंड होने वाला है दर्शनों के लिए। राइट साइड से दोबारा से दर्शन होंगे। हर हर महादेव महादेव महादेव। ओम नमः शिवाय। राइट साइड से बहुत विजिबल है अच्छे तरीके से। ओम नमः शिवाय। It's just like dream coming true.
ॐ स्वस्ति न इन्द्रो वृद्धश्रवाः स्वस्ति नः पूषा विश्ववेदाः स्वस्ति नस्तार्क्ष्यो अरिष्टनेमिः स्वस्ति नो बृहस्पतिर्दधातु। बृहदश्वा मरुतः पृश्निमातरः शुभंयावानो विदधे कुजग्मयः अग्निजिह्वा मनवः सूरचक्षसो विश्वे नो देवा अवशागमन्निह। भद्रं कर्णेभिः शृणुयाम देवा भद्रं पश्येमाक्षभिर्यजत्राः स्थिरैरङ्गैस्तुष्टुवाग्गोसस्तानु भिर्व्यसेमहि देवहितं यदायुः शतमिन्नो शरदो अन्ति देवायतरा नश्चकराजरसन्तनो नाम पुत्रासो जत्र पितरो भवन्ति मानो मदयारीरिखतायुर्गन्तो अदितिर्द्यौरदितिरन्तरिक्षमदितिर्माता स पिता स पुत्रः विश्वे देवा अदितिः पञ्चजना अदितिर्जातमदितिर्जनितवं द्यौः शान्तिरन्तरिक्षगुं शान्तिः पृथिवी शान्तिरापः शान्तिरोषधयः शान्तिः वनस्पतयः शान्तिर्विश्वे देवाः शान्तिर्ब्रह्म शान्तिः सर्वगुं शान्तिः शान्तिरेव शान्तिः श्यामा शान्तिरेधि नमः। शम्भवाय च मयो भवाय च नमः शंकराय च मयस्कराय च नमः शिवाय च शिवतराय च।
यात्रा संपन्न करने की खुशी में सर्टिफिकेट वितरण किया जा रहा है जी श्रद्धालुओं के बीच में।
जय करा वीर बजरंगी हर महादेव।
So guys finally we have landed. देख सकते हैं यहाँ पर भी प्रसाद वितरित किया जा रहा है जी श्रद्धालुओं में और सर्टिफिकेट्स दिए जा रहे हैं जी माउंट Kailash जी की यात्रा संपन्न करने पर। जय भोले।
दर्शन करने की संतुष्टि सभी यात्रियों के चेहरे पर दिखाई दे रही थी। पिछले चार सालों से जहां जाना मुश्किल हो रहा था, वहां अपने आराध्य देवता की एक झलक देखने मात्र से ही हम सब संतुष्ट हो गए।
पार्वती पते हर हर महादेव शंभो।
और अब समय है एयरपोर्ट से वापस होटल जाने का।
We have reached the hotel. दर्शन काफ़ी अच्छे रहे, बहुत ही आनंदमय एक्सपीरियंस था। अभी यहाँ पर लंच होगा एंड आफ्टरवर्ड्स पूजा अर्चना की जाएगी। यहाँ पर पशुपतिनाथ जी का मंदिर है सिद्धार्था होटल के अंदर ही, जहाँ पर पूजा अर्चना की जाएगी। ये हमारी जो यात्रा सफल हुई है उसके रिगार्ड में।
शिवरात्रि पर काफ़ी यात्रियों ने उपवास किया हुआ था, जिनके लिए होटल वालों ने स्पेशल आइटम्स बनवाई थी। और सूर्यास्त होते ही सभी श्रद्धालु आ पहुंचे पशुपतिनाथ जी के मंदिर प्रांगण में पूजा करने के लिए।
सुमंगलः जय गुरुद्रावितो चक्षुषता सहस्रशो वैखा इमे असौ जो सर्पति नीलग्रीव पिलोहितौ तैनं गोपादृशन्न दृशन्नुदहार्च सदृष्टो मृडयातिनः। नमोऽस्तु नीलग्रीवाय सहस्राक्षाय मीढुके अथो जयस्य सत्वानुहन्तेभ्यो करन्नमः प्रमुञ्च धन्मनस्तमुभयोरार्त्योजाम।
भोले हर शिव ओंकारा, विष्णु सदा शिव।
तो कुछ इस तरह मैंने अपने पांच kailash darshan पूर्ण किए और ये अनुभव बहुत ही खूबसूरत और शांति से भरपूर था। ये सफ़र केवल पर्वत चढ़ने का नहीं था, ये एक आत्मा की यात्रा थी जो हमें अपने अंदर के शिव तक ले गई।